हेलो स्टूडेंट्स, आज आपका DCM ट्वेंटी थर्ड, तेईसवां DCM है, फोर्टी आउट, फोर्टी एट के आउट ऑफ थर्ड जून टू, uh, 2022 में। यहाँ पर जो एग्जाम हमारे पास जो इस बार टॉपिक है वो है halogen derivate, Grignard reagent, alcohol, phenol और ईथर। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस हमारे DCM में आए हुए हैं। JEE मेंस का क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर रहे हैं, पेपर स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास गिवन है, identify the compound Y in the following reaction. Given reaction में हमें वाई आइडेंटिफाई, वाई को आइडेंटिफाई करना है। पहला हमारा डाइजोनियम सॉल्ट फॉर्मेशन आ रहा है, यहाँ पर हमारा diazonium salt formation take place किया हुआ है, ठीक है। डाइजोनियम सॉल्ट फॉर्मेशन के बाद में हमने C U two C L two के साथ रिएक्शन कराई, और सबको पता है कि C U two C L two के साथ में अगर हम लोग डाइजोनियम सॉल्ट की रिएक्शन करा रहे हैं तो ऐसी केमिकल रिएक्शंस ARSN reaction होती हैं, मतलब एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक रिएक्शंस होती हैं, जहां पर N2 as a leaving group departure होता है, N2 हटता है और क्लोरीन हमारा C U two C L two की वजह से आ जाएगा। तो आंसर हमारा क्या आ जाएगा बेटा? फर्स्ट, फर्स्ट आंसर आएगा हमारे पहले क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है toluene react with halogen in presence of iron third chloride giving the ortho para halo, halo compounds. Ortho और पैरा हेलो कंपाउंड को देते हैं, और ये अभिक्रिया किस टाइप की अभिक्रिया है? तो अगर हम लोग बात करें तो ये हमारी अभिक्रिया क्या है भाई? इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है। हमारा आंसर आएगा इलेक्ट्रॉन स्नेही विस्थापन अभिक्रिया, जहां पर Cl पॉजिटिव अटैक करता है एज अ इलेक्ट्रोफाइल और हमारा प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करता है। यहां से हमारा पास आंसर क्या आ जाएगा बेटा? सेकंड। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, which of the following is the halogen exchange reaction. किसमें हेलोजन का विनिमय हो रहा है, कहां पर हेलोजन एक्सचेंज हो रहा है? तो जब हम लोग एल्काइल हैलाइड की रिएक्शन कराते हैं, एल्काइल हैलाइड की रिएक्शन कराते हैं NaI से, तो हमारा बनता है Ri और NaX बाहर हो जाता है, जो कि हमारी फ्लैंकेस्टीन रिएक्शन है। आंसर हमारा क्या आ जाएगा बेटा? फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following reagent is used for the following reaction. कौन सा रीजेंट हम लोगों को निम्न अभिक्रिया के लिए करना है? यहां पर हुआ क्या है कि भाई सबसे पहले इस वाले कार्बन से हाइड्रोजन को, ये हमारा CH3 रहा होगा, इस वाले कार्बन से हाइड्रोजन को हटाया, ये हमारा CH3 था, ठीक है, जिससे एक Cl आया, और उसके बाद में इस वाले कार्बन से हाइड्रोजन को हटाया जिससे एक Cl आया। ऑब्वियस सी बात है दो टाइप के हाइड्रोजन को रिप्लेस किया जा रहा है, पहला 1 डिग्री और उसके बाद में 2 डिग्री हेलोजन को। और यहां पर हमारे पास जो यूजफुल है वो कौन है भाई? क्लोरीन सनलाइट की प्रेजेंस में, प्रकाश की उपस्थिति में क्लोरीन की अभिक्रिया अगर हम लोग किसी भी एल्केन के साथ में कराएंगे तो वहां पर जितने भी टाइप के हाइड्रोजन्स होते हैं उनका सब्स्टिट्यूशन पॉसिबल होता है। एक free radical substitution reaction take place करती है। हमारा आंसर क्या आ जाएगा बेटा? फर्स्ट। नेक्स्ट रिएक्शन है हमारे पास। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, arrange the following compound in increasing order of their boiling point. Boiling point के ऑर्डर में हमें इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखना है। Boiling point directly proportional to surface area, पृष्ठ क्षेत्रफल के क्वथनांक डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। जितना ज्यादा पृष्ठ क्षेत्रफल होगा क्वथनांक क्या होगा उतना ज्यादा। हमें पता है एक स्ट्रेट चेन का पृष्ठ क्षेत्रफल या सरफेस एरिया सबसे ज्यादा है। जैसे जैसे ब्रांचिंग बढ़ेगी सरफेस एरिया कम होता जाएगा, तो सबसे ज्यादा सरफेस एरिया इसका है तो बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा इसका होगा। उसके बाद सरफेस एरिया यहां पर एक ब्रांच आ गई, कम हो गया, यहां पर सरफेस एरिया सबसे कम हो गया, मतलब सेकंड का बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा, देन फर्स्ट, देन थर्ड। और हमारा करेक्ट आंसर क्या है भाई? थर्ड आंसर हमारा क्या है? करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन दे रखा है, in which of the following molecules the carbon atoms marked with the asterisk is asymmetric. निम्न अणुओं में से एस्ट्रिक द्वारा चिन्हित किए गए कार्बन में कौन सा असममित है? कौन सा कार्बन असममित है? कार्बन तभी असममित हो सकता है sp3 हाइब्रिडाइज जब उसकी चारों संयोजकताएं या चारों वैलेंसीज अलग अलग ग्रुप के थ्रू कंप्लीट हो। यहां पर देखते हैं ग्रुप कौन है? क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, हाइड्रोजन, चारों हैं भाई, मतलब ये हमारा असममित कार्बन है, हमारा एसिमेट्रिक कार्बन है। यहां पर आयोडीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और ड्यूटेरियम, ये भी हमारा असममित है। यहां पर OH, H, CH3, C2H5 ये भी असममित है। यहां पंगा आ गया, देखो भैया दो हाइड्रोजन आ गए, इसका मतलब ये असममित नहीं है। तो हमारा कौन कौन सा असममित है? फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड का ऑप्शन कौन सा है भाई हमारा? आंसर सेकंड। ठीक है, अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, अगला क्वेश्चन दे रखा है कि which of the following structure is the enantiomeric with the molecule A. जो ए मॉलिक्यूल दिया गया है उसका एनेंशियोमर कौन होगा? मतलब अगर ए आर है तो उसका एस कौन होगा और अगर ए एस है तो आर कौन सा हमारे पास दिख रहा है। सबसे पहले इसको चेक कर लेते हैं, इसको क्या मार्क करेंगे भाई? वन, ये क्या आएगा टू और ये क्या आ जाएगा थ्री। ठीक है, क्योंकि ये डैश लाइन पर हमारा फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप नहीं है तो इसको इंटरचेंज करते हो आप, तो आपका हाइड्रोजन इधर आ जाएगा और CH3 इधर आ जाएगा। अगर हम लोग रोटेशन देखेंगे तो ये वन टू थ्री क्लॉकवाइज, लेकिन क्योंकि हमने चेंज किया था तो इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या आएगा भाई? एस। अब देखते हैं अगर ये एस है तो हमें क्या ढूंढना है? आर। आर देखते हैं, पहला ऑप्शन चेक करते हैं, ये क्या है? एक, ये क्या आया बेटा? सेकंड, ये क्या आया? थर्ड, ये क्या आया? फोर्थ। फिर से हमारे पास हाइड्रोजन डैश लाइन पे नहीं है तो इसको इसके साथ इंटरचेंज करोगे। अब रोटेशन देखेंगे तो ये क्या है? वन टू थ्री, क्या आ गया भाई? एंटी क्लॉकवाइज। और एंटी क्लॉकवाइज क्योंकि चेंज करने के बाद मिला है तो ये क्या होगा भाई? आर। मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम, इसका एस और इसका आर, मतलब ये क्या है भाई? एनेंशियोमेरिक पेयर। तो आंसर आपका क्या आ जाएगा बेटा? फर्स्ट। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन हमारे पास है the position of Br in the given compound. ये जो कंपाउंड हमारे पास दिया है यहाँ पर पोजीशन ऑफ Br को हमें देखना है। ये क्या है भाई? C H three, C H, C H, और ये वाला जो कार्बन है हमारे पास, ये कार्बन कौन सा कार्बन है? ऑब्वियस सी बात है एलाइलिक कार्बन है। एलाइलिक कार्बन होने का मतलब जो Br की पोजीशन है वो एलाइलिक पोजीशन है। हमारा आंसर क्या आ जाएगा बेटा? फर्स्ट। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, अगला क्वेश्चन है हमारे पास। अगला क्वेश्चन है chlorobenzene is formed by the reaction of chlorine with benzene in presence of AlCl3, which of the following species is attack in the benzene ring. जो हमारी रिएक्शन हो रही है क्लोरीन की AlCl3 की प्रेजेंस में, किसके ऊपर? बेंजीन के ऊपर। ये रिएक्शन हमारी क्या है? एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, और वहां पर प्रोड्यूस क्या होता है? Cl positive as a electrophile, मतलब हमारा आंसर क्या आएगा बेटा? सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन दे रखा है what is A and the following reaction. कौन सा ए है फॉलोइंग रिएक्शन में? ए कौन सा है हमारा फॉलोइंग रिएक्शन में? ये सिंपल सी बात है, HCl कौन सा एडिशन कर रहा है? मार्कोनिकॉव एडिशन। हाइड्रोजन का अटैक इधर होगा, कार्बोकैटायन बनेगा, लेकिन हाइड्राइड शिफ्ट की वजह से यहां पर क्या होगा भाई? हाइड्राइड शिफ्ट, और हाइड्राइड शिफ्ट से स्टेबल कार्बोकैटायन बनेगा, मतलब हमारा क्लोरीन कहां पर आ जाएगा? इस पोजीशन पर। आंसर क्या आ जाएगा बेटा? फोर्थ। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11। इलेवेंथ क्वेश्चन में क्या कह रहा है? The primary alkyl halide would prefer to undergoes. Primary alkyl halide किसकी तरफ प्रेफर करती है जाना? सिंपल सी बात है, SN1 chemical reaction की तरफ प्रेफर करेगी। हमारा आंसर क्या आ जाएगा बेटा? फर्स्ट, क्योंकि ये स्टेबल कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन नहीं कर पाती, जिसकी वजह से प्रेफर किसकी तरफ करती है? वन, एस एन वन रिएक्शन की तरफ। अल्फा एलिमिनेशन हो नहीं सकता, अगर एलिमिनेशन होता तो हमारा कंफ्यूजिंग पॉइंट होता। Alpha elimination primary alkyl halide में पॉसिबल नहीं होता, ठीक है। अगला देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the correct IUPAC name of the compound. Correct IUPAC name देखना है बेटा। नंबरिंग कहां से? 1 2 3 4, इथाइल ग्रुप लगा है, 4 लॉन्गेस्ट चेन, 2 पर हमारा मिथाइल, 1 पर हमारे पास ब्रोमो, टोटल चेन ब्यूटेन की। हमारा आंसर क्या आ जाएगा? 1 bromo 2 methyl butane. Answer क्या हो जाएगा बेटा? आंसर हमारा आ जाएगा third. Third answer is the correct answer, 1 bromo 2 methyl butane. Done बेटा, आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is the what is the increasing order of the boiling point of the following compound. Following compound के बॉइलिंग पॉइंट का इंक्रीजिंग ऑर्डर हमें देखना है। सीधी बात है, जो बॉइलिंग पॉइंट होता है उसका सेकंड इंपॉर्टेंट, क्वथनांक का सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि क्वथनांक अणुभार के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, क्योंकि यदि अणुभार ज्यादा है तो सरफेस एरिया ज्यादा है, सरफेस एरिया ज्यादा है तो मॉलिक्यूल के बीच का अट्रैक्शन ज्यादा होगा और इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन बढ़ने की वजह से बॉइलिंग पॉइंट क्या कर जाता है, इंक्रीज। तो हमारे पास ऑप्शन में दिया क्या है भाई, one iodobenzene, one bromobenzene, one chloro, sorry one iodobutane, one bromobutane, one chlorobutane and butane. Obvious सी बात है, यहाँ पर आयोडीन है, यहाँ पर ब्रोमीन है, यहाँ पर क्लोरीन है और यहाँ पर कोई सब्स्टिट्यूशन नहीं। मतलब ब्यूटेन का तो सबसे कम होगा क्योंकि सबसे ज्यादा जो मास होगा वो किसका होगा, आयोडीन का। तो आइडो का सबसे ज्यादा और ब्यूटेन का क्या भाई सबसे कम, तो आइडो सबसे ज्यादा, ब्यूटेन सबसे कम। तो सबसे पहले क्या आया भाई, ब्यूटेन का सबसे कम, then chloro, then bromo, then iodo. Answer क्या आ गया बेटा, फर्स्ट, क्योंकि इसका मोलर मास क्या है सबसे ज्यादा। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन हमसे कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है कि ये हमारे पास कुछ रिएक्शंस हैं, उनको हमें कॉलम मैच को प्रॉपरली करना है। यहां पर हमारे पास ये दे रखा है C H three C H two whole thrice C H और इस फॉर्म में ये O H primary halide N A B R के साथ रिएक्शन, बी आर हटेगा, OH हटेगा, बी आर आएगा, आंसर क्या आ जाएगा इसका फोर्थ। ठीक है, अब यहाँ पर हमारे पास टर्शरी अल्कोहल में हमारे पास HCl रूम टेम्परेचर पर रिएक्शन करा रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है ये हटेगा, Cl आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पर सेकेंडरी अल्कोहल है, PBr3 ब्रोमिनेशन करता है, ये हटेगा, फर्स्ट आ जाएगा। और अगर हम लोग फोर्थ को देखें तो फोर्थ में एडिशन रिएक्शन हो रही है, और एडिशन रिएक्शन होने का मतलब हमारा आंसर क्या आ जाएगा बेटा, सेकंड। मतलब ऑप्शन क्या बन जाएगा, फर्स्ट का फर्स्ट का फोर्थ आएगा, सेकंड थर्ड, बी का जो हमारा है वो थर्ड आएगा, बी का हमारा क्या आ जाएगा भाई थर्ड, सी का फर्स्ट आ जाएगा, सी का फर्स्ट, और डी का हमारे पास जो आ जाएगा वो आ जाएगा सेकंड। तो आंसर क्या आ जाएगा फर्स्ट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, अगला क्वेश्चन दे रखा है हमारे पास 14 क्वेश्चन की तरफ, 14 क्वेश्चन हो गया। 15 क्वेश्चन हमारे पास है, which of the following reaction does not take place, निम्न में से कौन सी अभिक्रिया संभव नहीं है। भाई देखो, इथाइल ब्रोमाइड KNO2 के साथ रिएक्शन कर रहा है, इथाइल ब्रोमाइड KNO2 के साथ रिएक्शन कर रहा है, नाइट्रो कंपाउंड का फॉर्मेशन सही रिएक्शन है क्योंकि NO2 अटैक कर जाता है, हमारे पास नाइट्राइट कंपाउंड का फॉर्मेशन होगा, KNO2 टूटेगा, और KNO2 टूट के क्या बना देगा भाई, K positive plus O negative N double bond O, और ये अटैक करेगा जिसकी वजह से बन जाएगा नाइट्राइट कंपाउंड। AgNO2 में हम सबको पता है NO2 break नहीं होता, जिसकी वजह से नाइट्रोजन का लोन पेयर अटैक करता है, इसी वजह से इसको एम्बिडेंटेंट लिगेंड कहते हैं, एम्बिडेंटेंट न्यूक्लियोफाइल बोलते हैं। ये नाइट्रो ग्रुप की तरह अटैक करेगा। Br में CN, AgCN से अगर हम लोग देखें तो AgCN से N अटैक करता है, NC का फॉर्मेशन होगा, लेकिन KCN से अटैक किसका होता है, CN का, जबकि प्रोडक्ट क्या बनाया है, NC। तो ये पॉसिबल नहीं है, बहुत बनता भी है तो बहुत माइन्यूट कंपाउंड बनता है, जिसकी वजह से फोर्थ रिएक्शन को हम लोग फिजिबल रिएक्शन कंसीडर नहीं करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है what is the IUPAC name of M cresol. M cresol सभी को पता है, मेटा क्रिस्ट्रॉल के बारे में बात कर रहा है, तो मेटा क्रिस्ट्रॉल हमारा ये हो गया, ये हमारा क्या आ गया भाई, मेटा क्रिस्ट्रॉल। यहां पर हमने क्या लगा दिया, CH3, और अगर हम लोगों ने CH3 यहां लगा दिया तो क्या लिख दोगे, 3 मिथाइल फिनॉल। आंसर क्या आ जाएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 3 मिथाइल फिनॉल आ जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास आ रहा है, फिनॉल इज, नेक्स्ट क्वेश्चन है phenol is, phenol is less acidic than, phenol किससे कम एसिडिक है, फिनॉल, एथेनॉल, एथेनॉल ऑब्वियसली बात है फिनॉल और एथेनॉल, तो फिनॉल के केस में फिनॉक्साइड आयन रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करता है, एसिडिक कैरेक्टर ज्यादा। Methyl phenol, ortho methyl phenol, ortho nitrophenol, ortho methoxyphenol, less acidic, किससे कम एसिडिक है, तो वो हमारा कौन सा होगा भाई, ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल, क्योंकि nitro group minus I minus R को प्रोड्यूस करेगा, जिसकी वजह से इसका एसिडिक कैरेक्टर ज्यादा हो जाएगा और बाकी सबका एसिडिक कैरेक्टर फिनॉल से क्या होगा, कम। यही पूछा है, फिनॉल से कम अम्लीय है, phenol is less acidic than, phenol किससे कम अम्लीय है, फिनॉल से, फिनॉल कम अम्लीय नहीं, फिनॉल किससे कम अम्लीय है, किससे कम अम्लीय होगा, ये होगा भाई, किससे कम अम्लीय है, फिनॉल किससे कम अम्लीय होगा, ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल से। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं। 18 क्या है, बोला है make the correct order of decreasing strength of the following acid. Decreasing strength of following acid को हमें देखना है। यहां पर हमारे पास क्या है, NO2 ग्रुप है, यहां पर OCH3 ग्रुप है, यहां पर NO2 है और यहां पर NO2 है। ठीक बात, तो ये हो गया हमारा फिनॉल, ये हमारे पास आ गया NO2 ग्रुप के साथ में minus I minus R, minus I minus R, जिसे माइनस एम भी कहते हैं। यहां पर केवल माइनस आई, यहां पर माइनस आई प्लस आर, यहां पर हमारे पास आ जाएगा क्या भाई, माइनस आई ओनली। तो अगर हम लोग ऑर्डर ऑफ एसिडिक स्ट्रेंथ को कंपेयर करेंगे तो माइनस आई माइनस आर के क्या होता है भाई, directly proportional. Minus I minus R के क्या हो जाएगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। ठीक है, उसके बेसिस पर इसको कंपेयर कर लेंगे। ठीक, आगे देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है, the acid catalyzed dehydration of the N butanol is faster than N, uh, tertiary butanol is faster as compared to N butanol. Acid catalyzed dehydration कर रहे हैं। एसिड कैटलाइज्ड डिहाइड्रेशन का मतलब क्या हुआ बेटा कि हम लोगों ने सबसे पहले OH ग्रुप को प्रोटीनेट किया H पॉजिटिव के अटैक के थ्रू, यहां पर कोई भी हमारा ग्रुप लगा होगा, ये हटा और यहां से क्या बना भाई, कार्बोकैटायन। जिसका कार्बोकैटायन ज्यादा स्टेबल वो क्या करेगा भाई, ज्यादा बढ़िया डिहाइड्रेशन परफॉर्म करेगा, ठीक है ना बेटा, ठीक। तो हम लोग कह सकते हैं कि टर्शरी ब्यूटेनॉल का जो 3 डिग्री कार्बोकैटायन है वो ज्यादा स्टेबल है as compare to N butanol से, मतलब आंसर क्या आएगा, tertiary carbocation is more stable than primary carbocation. Answer क्या आ जाएगा बेटा, फर्स्ट। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाँ बेटा क्वेश्चन नंबर 20 है, An alcohol X when treated with the hot concentrate H2SO4, जब एक अल्कोहल X को गर्म सांद्र H2SO4 के साथ अभिकृत कराने पर Y एल्कीन सूत्र C4H8 मिलती है, ठीक, कोई भी अल्कोहल रहा होगा, इस अल्कोहल को हम लोगों ने रिएक्ट कराया कंसंट्रेट H2SO4 से, तो ये हमारे पास अल्कोहल होगा और इस अल्कोहल को हमने कंसंट्रेट H2SO4 के साथ रिएक्ट कराया, डिहाइड्रेशन टेक प्लेस किया और उस डिहाइड्रेशन से क्या मिला भाई, एल्कीन मिला। ये एल्कीन का फॉर्मूला क्या दे रखा है, C4H8, ठीक है। इसकी बेटा आगे क्या कह रहा है, ओजोनोलाइसिस कराई जिससे सिंगल प्रोडक्ट मिल रहा है। ओजोनोलाइसिस मतलब O3 zinc water, ठीक है, क्योंकि हमारे पास जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है वो किसका है भाई, कार्बोनिल कंपाउंड का दे रखा है और कार्बोनिल कंपाउंड हमारा रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस में बनता है। यहां से क्या बन गया हमारे पास फॉर्मूला C2H4O। तो C2H4 का अगर स्ट्रक्चर बनाए तो क्या बनेगा, CH3 C double bond OH, मतलब जो एल्कीन रही होगी वो क्या होगी भाई, CH3 CH double bond CH single bond CH3। तो इसका जो प्रोपेबल अल्कोहल रहा होगा वो कहां पे रहा होगा, इस पोजीशन पर OH यहीं पर तो रहा होगा जिससे डिहाइड्रेट किया, मतलब जो अल्कोहल रहा होगा वो क्या होगा, CH3 CHOH CH2 CH3, जिसके एलिमिनेशन से क्या मिला भाई, ये एल्कीन मिला। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ब्यूट टू ऑल। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन दे रखा है, the vapours of alcohol X when passes reduced copper it produce alkene. जब हम लोग अल्कोहल वेपर्स को कॉपर रिड्यूस से पास कराते हैं, ये अल्कोहल का इंपॉर्टेंट टेस्ट है। अगर हम लोग प्राइमरी अल्कोहल को पास आउट कराते हैं तो हमारा एल्डिहाइड बनता है। अगर हम लोग 2 डिग्री अल्कोहल को कॉपर वेपर्स के थ्रू पास आउट कराते हैं तो हमारे पास कीटोन बनता है। जबकि 3 डिग्री अल्कोहल को अगर पास आउट कराया जाए तो वहां पर डीहाइड्रोहेलोजिनेशन मतलब वाटर एलिमिनेट हो जाता है, पानी निकल जाता है और क्या बन जाता है भाई, एल्कीन। तो यहां पर हमारे पास कौन सा आ जाएगा भाई, कौन सा, 3 डिग्री अल्कोहल, टर्शरी अल्कोहल। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22 हमारे पास है, Order of esterification of alcohol, alcohol के एस्टरीकरण का क्रम क्या होगा? मतलब अल्कोहल में कौन सा अल्कोहल एस्टरीकरण को ज्यादा बढ़िया तरीके से करेगा और कौन कम। एस्टरीकरण एस्टरीकरण की अभिक्रिया में जो अल्कोहल होता है वो न्यूक्लियोफाइल के फॉर्म में एक्ट करता है, और वहां पर हम लोग बोलते हैं कि न्यूक्लियोफिलिसिटी अगर अल्कोहल की ज्यादा है तो वो एक बेहतर कह सकते हैं कि यह बहुत ही अच्छे एस्ट्रिफिकेशन को परफॉर्म कर सकता है। और उसके हिसाब से हमारे पास जो, जो, अ, सबसे बेहतर है वो कौन सा है भाई, वन डिग्री, देन उसके बाद टू डिग्री और उसके बाद क्या भाई थ्री डिग्री। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा बेटा, थर्ड। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है हमारे पास, the tertiary butyl alcohol can be prepared by the reaction. हमें बनाना है tertiary butyl alcohol. Tertiary butyl alcohol का मतलब हो गया C S three, C S three, C S three और ये क्या आ गया बेटा OH। ये हमारा टर्शरी ब्यूटाइल अल्कोहल है जिसे हमें प्रोड्यूस करना है। पहला हमारे पास है एसिटल्डिहाइड और ethyl magnesium iodide. Grignard reagent को जब हम लोग रिएक्ट कराते हैं मेथेनॉल के साथ तो हमारा वन डिग्री अल्कोहल प्रोड्यूस हो जाता है हमारे पास। वहां पर अगर हम लोग देखें, ठीक है, एल्डिहाइड के, सॉरी एल्डिहाइड के साथ अगर हम लोग रिएक्शन कराएंगे तो हमारे पास क्या आएगा भाई, ये आएगा C S three C, suppose हमने एक एल्डिहाइड ले लिया H, R M G X की रिएक्शन कराओगे तो एक आर निगेटिव इधर अटैक करेगा, तो ये हमारा तो बन जाएगा सीधे टू डिग्री अल्कोहल। हमें बनाना है three degree alcohol acetone. Acetone को अगर मिथाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड के साथ रिएक्शन कराएं तो सिंपल सी बात है, यदि कीटोन, कीटोन की अभिक्रिया अगर ग्रिग्नार्ड रीजेंट के साथ जीआर के साथ कराई जाती है तो बनने वाला अल्कोहल थ्री डिग्री अल्कोहल होता है। मतलब आंसर हमारे पास कौन सा हो जाएगा भाई, सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास दिया हुआ है बेटा, in the following sequence reaction the Z is, following reaction में हमें किसको निकालना है भाई, जेड को, सही बात है। ये हमारे पास टू डिग्री अल्कोहल है, ऑक्सीडेशन करोगे क्या बनेगा भाई, कीटोन। तो वाई प्रोडक्ट तो हमारा बन गया क्या बेटा, एसीटोन। अभी पिछले क्वेश्चन में यही सेम चीज हम लोगों ने की थी। C S three M G B R का अटैक कराया, करा देते हैं। C S three M G B R का अटैक कराएंगे तो C S three M G B R ये इधर आ जाएगा, ये वाला इधर चला जाएगा, तो यहां से क्या मिल जाएगा, थ्री डिग्री अल्कोहल, मतलब C S three C C S three C S three O H, done. मतलब हमारे पास जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, but two ol. But two ol हम लोग बना सकते हैं क्या, या हम लोग लिख सकते हैं ये कौन सा हो जाएगा, नाम किसका लिखना है, वन टू थ्री, तो टू पर आल टू पर मिथाइल, तो क्या बन गया भाई, two methyl prop two ol, two methyl prop two ol. Answer हमारा क्या आ जाएगा भाई, third, two methyl prop two ol हमारा प्रोडक्ट के फॉर्म में मिलेगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है the dehydration of the following in increasing order. इनका हमें इंक्रीजिंग ऑर्डर में डिहाइड्रेशन को देखना है, ठीक बात। इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ डिहाइड्रेशन के बारे में हमसे बात कर रहा है, इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ डिहाइड्रेशन को हमें निकालना है।
ठीक है, इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ डिहाइड्रेशन, बेटा ये तो हमारा फिनॉल है, एरोमेटिक है, बहुत ज्यादा स्टेबल है, डिहाइड्रेशन करने की कोई कोशिश नहीं करेगा, मतलब फिनॉल का तो डिहाइड्रेशन क्या होगा, सबसे कम। अब अगर हम लोग यहां पर डिहाइड्रेशन कराएं तो हमारे पास एरोमेटिक कंपाउंड मिल रहा है, मतलब इसका तो क्या होगा, सबसे ज्यादा। उसके बाद अगर हम लोग यहां पर डिहाइड्रेशन करें तो यहां पर डबल बॉन्ड आएगा, कंजुगेटेड मिलेगा, और यहां पर अगर करें तो नॉन कंजुगेटेड मिलेगा, केवल हाइपर कंजुगेशन। तो कह सकते हैं फर्स्ट का सबसे कम, then second, then third, then fourth. Answer क्या आ जाएगा बेटा, फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन नंबर 26 क्या है, बोला है 1 mole of the ethyl acetate on treated with the excess of LiAlH4 with the dry ether, acidification product बनाना है हमें, ठीक है। 1 mole of acidified ethyl acetate, ठीक है, इथाइल एसीटेट है, इथाइल एसीटेट हमारे पास ये है C H three C double bond O O C two H five, ethyl acetate ये रिड्यूस हुआ, ठीक है। यहां से हमारे पास ये तो बन गया भाई इथाइल अल्कोहल। यहां से जब हम लोग बनाएंगे तो एल्डिहाइड, एल्डिहाइड का फर्दर रिडक्शन कराओगे तो 1 मोल ऑफ इथाइल अल्कोहल, तो यहां से बोल सकते हैं कि 2 मोल किसके बन जाएंगे भाई, इथाइल अल्कोहल के, और आंसर क्या आ जाएगा भाई, थर्ड। ये एल्डिहाइड बनेगा, ये फर्दर रिड्यूस होगा, कन्वर्ट हो जाएगा इथाइल अल्कोहल में, ठीक है। यहां से मिल जाएगा 2 मोल ऑफ क्या बेटा, इथाइल अल्कोहल। क्वेश्चन नंबर 27 देखते हैं। 27 क्या कह रहा है, कह रहा है कि एक हमारे पास गिवन रिएक्शन दे रखी है, ओ एक्स एक्स सही है, ओ एच का C S two B R से रिएक्शन है। अगली हमारे पास रिएक्शन क्या है, क्लोरोफॉर्म की रिएक्शन एक्स एन एच के साथ में रिएक्शन करा रहा है और डाइल्यूट एच टू एस ओ फोर के फॉर्म में के साथ में रिएक्शन कराई। यहां पर तो सीधा दिख रहा है ब्रोमिनेशन होना ही होना तय है। क्या भैया होगा, ब्रोमिनेशन तय हो जाएगा, यहां से ब्रोमिनेशन मिलेगा। हमें क्या चाहिए, एक्स और वाई रिस्पेक्टिव प्रोडक्ट चाहिए, ठीक है। एक्स और वाई क्या चाहिए, रिस्पेक्टिव प्रोडक्ट। तो यहां से देखो बेटा ब्रोमिनेशन दो जगह हो सकता है, ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर, तो क्या मिलेगा, ortho bromophenol and para bromophenol. Done. अब उसके बाद ये वाली रिएक्शन कुछ याद आ रहा है, Reimer Tiemann reaction, Reimer Tiemann formylation, aldehydic group add होगा कहां पर, फिनॉल पर, क्या बन जाएगा, सैलिसिलल्डिहाइड। क्या आंसर आएगा, सेकंड। एक बनेगा ऑर्थो ब्रोमोफिनॉल, दूसरा पैरा ब्रोमोफिनॉल, और साथ ही साथ क्या बनेगा, सैलिसिलल्डिहाइड। तो वाई हमारा क्या होगा, सैलिसिलल्डिहाइड, जबकि एक्स के फॉर्म में ऑर्थोब्रोमोफिनॉल या पैराब्रोमोफिनॉल मिलेगा, ठीक है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 28 के बारे में। बोला इन द रिएक्शन, ये रिएक्शन हमारे पास गिवन है, बोला the product of the reaction, HBr की रिएक्शन HI की तरह ही होगी, यहां से ब्रेकडाउन टेक प्लेस करेगा, यहां से बनेगा OH और यहां से क्या आएगा भाई, CH3। तो यहां से हमारे पास क्या आ जाएगा, OH और ये CH3, आंसर क्या आ जाएगा बेटा, फोर्थ।
नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है अगला, a compound C two H six O, C two H six O का मतलब C N H two N O has two isomer X and Y. On treatment with the HI, X give the alkyl iodide and the water, while the Y give the alkyl iodide and alcohol. Y जो है वो एल्काइल आयोडाइड और अल्कोहल देता है, जबकि जो दूसरा है वो हमारे पास क्या दे रहा है, एल्काइल आयोडाइड और वाटर को प्रोड्यूस कर रहा है। तो हमें यहाँ पर आइडेंटिफाई करना है कि किसकी रिएक्शन अगर हम लोग HI के साथ कराएँ तो एक तरफ में वाटर और वो मिलेगा, वाटर और साथ में एल्काइल आयोडाइड मिलेगा, जबकि दूसरी तरफ एल्काइल आयोडाइड ऑफ अल्कोहल। यार अल्कोहल होने के लिए ये तो हमारे पास सीधा फॉर्मूला आ गया, ईथर का फॉर्मूला है C N H two N O. तो यहाँ पर जब हम लोग ईथर के साथ रिएक्शन कराओगे तो ईथर के साथ रिएक्शन कराने पर हमारे पास ब्रेक यहां से होगा तो ये अल्कोहल बनेगा और ये एल्काइल हैलाइड बनेगा, सही बात है। अगर हम लोग अल्कोहल, इसी का दूसरा फॉर्म अल्कोहल ले लें, अल्कोहल क्या हो जाए सेम, क्योंकि भाई फंक्शनल आइसोमर होते हैं ना, तो बेटा इससे ईथर भी बन सकता है और इससे अल्कोहल भी। अगर ईथर होगा तो प्रोडक्ट बनेगा अल्कोहल प्लस एल्काइल हैलाइड, और अगर अल्कोहल होगा तो प्रोडक्ट बनेगा वाटर प्लस एल्काइल हैलाइड, ठीक बात। तो यहां देखना है कि हमारे पास कौन सा है, तो ये हमारे पास प्रोडक्ट सही है भाई, तो आंसर क्या आ जाएगा भाई, थर्ड, इथाइल अल्कोहल है, इथाइल अल्कोहल हमारे पास दे रखा है, फॉर्मूला सेटिस्फाइड हो रहा है, और ये हमारे पास है डाईमेथाइल ईथर। तो ethyl alcohol C two H five O H, ये क्या देगा वाटर और साथ में एल्काइल हैलाइड, जबकि C H three, C H three O C H three ये क्या देगा भाई, यहां से ब्रेक करेगा, ये अल्कोहल मिलेगा और ये क्या मिलेगा हमारे पास क्या भाई, एल्काइल हैलाइड। तो आंसर कौन सा आ जाएगा बेटा, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी है, match the column. Match column हम लोगों को देखना है। पहला विलियमसन रिएक्शन है, विलियमसन रिएक्शन बेहतर मेथड है ईथर बनाने का, सिंपल सी बात है, क्या यूज करते हैं, सोडियम एल्कोक्साइड और ये, तो ये हमारा क्या आ गया सेकंड, फर्स्ट का हमारे पास सेकंड आंसर, ठीक है। उसके बाद हमारे पास R O R unsymmetrical ether है, बी का आंसर हो जाएगा थर्ड। उसके बाद orthonitrophenol intramolecular hydrogen bonding, intramolecular hydrogen bonding है। उसके बाद एसाइलेशन ये करता है टेक प्लेस, तो आंसर क्या बन जाएगा बेटा, थर्ड, ठीक है। अब बेटा हमारा इंटीजर सेक्शन है, पहला क्वेश्चन हमारे पास दे रखा है, a sample of three M G unknown alcohol, एक थ्री एम जी अननोन अल्कोहल है आर ओ एच, इसको हम लोग मिथाइल मैग्नीशियम आयोडाइड के साथ रिएक्शन करा रहे हैं जिससे one point one two M L gas evolve होती है। What will be the molecular mass या मॉलिक्यूलर वेट ऑफ अल्कोहल, ठीक है। अल्कोहल एक प्रोटॉन डोनर है जो ग्रिग्नार्ड रीजेंट के साथ रिएक्ट करके रिस्पेक्टिव एल्केन को प्रोड्यूस करता है। मतलब सपोज हमारे पास ये क्या था, आर ओ एच, और यहां पर हमारे पास क्या था बेटा, R dash M G B R. ये क्या प्रोड्यूस करेगा, ये प्रोड्यूस करेगा आर डैश एच, क्योंकि अल्कोहल प्रोटॉन डोनर की तरह एक्ट करेगा, प्लस क्या निकलेगा बेटा, M G O R B R, ठीक है। ये हमारा जो है ये हाइड्रोकार्बन है, एल्केन है, क्योंकि एल, उससे प्रोड्यूस हो रहा है, और ये गैस के फॉर्म में है। गैस का वॉल्यूम हमारे पास कितना दे रखा है, 1.12। जितने मोल अल्कोहल के होंगे उतने ही मोल हमारा क्या प्रोड्यूस होगा बेटा, एल्केन गैस। मतलब अल्कोहल के मिलीमोल का नंबर जो है वो गैस के मिलीमोल के नंबर के बराबर आ जाएगा। तो यहां से हम लोग क्या निकाल सकते हैं, मिलीमोल किसके बेटा, अल्कोहल के, अल्कोहल के मिलीमोल निकाल सकते हैं। वॉल्यूम कितना दे रखा है, 1.12 अपॉन हम लोग कर सकते हैं 22.4, ये एमएल में था, इंटू टेन पावर थ्री कर दें, तो यहां से हमारे पास इसके मिलीमोल आ जाएंगे, ठीक है। और इसके मिलीमोल्स को हम लोग यूज कर सकते हैं। <clears throat> इसके मिलीमोल आ गए। अब अल्कोहल का मास दे रखा है कितना भाई, थ्री एम जी। तो हम लोग को पता है मोल बराबर होता है वेट बटा मोलर मास, ठीक है। तो अगर हमें मोलर मास को कैलकुलेट करना है तो हम लोग इस मोल को इक्वेट कर दें तो ये आ जाएगा one point one point one two upon twenty two point four into ten power minus three बराबर वेट हमारे पास कितना आ गया, वेट आ जाएगा कितना भाई, थ्री इंटू टेन पावर क्या भाई माइनस थ्री एम जी से ग्राम में कन्वर्ट कर देंगे। ये one point one two M L था तो इसको हम लोगों ने लीटर में कन्वर्ट कर, इसको भी एम एल में कन्वर्ट कर दिया था, कोई दिक्कत नहीं है तो कैंसिल ही हो जाएगा। और यहां से हम लोग मास को कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास मोलर मास आ जाएगा कितना बेटा, सिक्सटी, ठीक है। देखो बेटा बोला है how many types of Grignard reagent can be used to prepare the following alcohol by using different ketone, ठीक है। कितने टाइप्स के ग्रिग्नार्ड रीजेंट को हम यूज कर सकते हैं डिफरेंट कीटोन के साथ में। ये हमारे पास अल्कोहल दे रखा है, इसमें बड़ा छोटा सा कॉन्सेप्ट है। अगर हम लोग देखें तो एक तो ग्रिग्नार्ड रीजेंट इधर से हमें दिखाई दे रहा है कीटोन के फॉर्म में, एक हमारे पास ये वाला पार्ट दिखाई दे रहा है एस के साथ में, और एक वाला हमारे पास ये वाला पार्ट दिखाई दे रहा है। मतलब हम लोग देखें तो यहाँ से हमारे पास तीन ग्रिग्नार्ड रीजेंट यूज कर सकते हैं, तीन प्रकार के ग्रिग्नार्ड रीजेंट यूज कर सकते हैं डिफरेंट कीटोन के साथ में, किसके फॉर्मेशन में, इस अल्कोहल के निर्माण में। फिर से समझ लेना, एक ये, एक ये और एक हमारे पास क्या आ जाएगा, ये वाला पार्ट, ठीक है। तो यहाँ इसका आंसर आ जाएगा कितना बेटा, थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, कह रहा है L I L H four को लिया, ठीक बात है, और इससे हम लोगों ने रिड्यूस किया, ठीक है। ये हमारे पास क्या है, एस्टर है, ये रिड्यूस होगा, साथ ही साथ ये भी रिड्यूस होगा और ये भी रिड्यूस होगा, ठीक। तो यहाँ पर हमारे पास रिडक्शन के पैरामीटर्स गिवन है और ये रिड्यूस होके क्या प्रोड्यूस करता है भाई हमारे पास, ये रिड्यूस होके प्रोडक्ट करेगा क्या, अल्कोहल। तो यहां से अगर देखें तो अल्कोहल एक ये बना OH, यहां से ये, ये यहां पर क्या आ गया OH, ठीक है, ये एक हमारे पास अल्कोहल बन गया। इसका अगर हम लोग अल्कोहल बनाएंगे तो ये बनेगा ये और ये आ जाएगा OH, ठीक है, और यहां पर ये आ जाएगा CH3 और ये आ जाएगा H, ठीक बात। देखो ये CH3 और ये CH3 chiral हो गए तो ये तो कायरल हो नहीं सकता, लेकिन यहां पर अगर देखें तो ये एक कायरल सेंटर है जिससे क्या मिलेगा, एक R प्लस एक S, तो एक ये और दो ये, आंसर कितना आ जाएगा हमारे पास 3, ठीक है। अगला देख लेते हैं, अगला हमारे पास है फोर्थ क्वेश्चन हमारे पास दिया हुआ है, इसमें एक छोटा सा करेक्शन है, यहां पर डबल बॉन्ड नहीं है, डबल बॉन्ड ओ है, ये डाइकीटोन स्ट्रक्चर था, ये मिसप्रिंट है, ये डाइकीटोन स्ट्रक्चर था हमारे पास, ठीक है। <clears throat> तो यहां पर PCl5 से रिएक्शन कराया और जब कीटोन कभी भी PCl5 के साथ रिएक्ट करता है तो जेम डाइहैलाइड को प्रोड्यूस करता है, ठीक है। तो यहां पर सबसे पहले PCl5 का रिएक्शन हुआ तो ये जेम डाइहैलाइड बना, एक Cl इधर, एक Cl इधर, ठीक है बेटा। यहां से आया ये हमारा एक Cl, एक हमारा Cl, ये, ये H और ये H, ठीक बात है। अब NaNH2 हमारा एलिमिनेशन करता है, यहां से हमारे पास एक हाइड्रोजन एलिमिनेट होगा तो ये हमारे पास डबल बॉन्ड आ जाएगा, यहां से एक हाइड्रोजन एलिमिनेट होगा, ये एक हाइड्रोजन एलिमिनेट होगा, तो ये हमारे पास बन जाएगा क्या भाई, ये आ जाएगा हमारे पास, ये आ गया Cl, यहां पर आ गया, अ, C ट्रिपल बॉन्ड और ये आ जाएगा H, ठीक है भाई, इसका H जो लगा हुआ था। अब इसकी रिएक्शन अगर हम लोग CH3I के साथ कराएंगे तो CH3I के साथ में रिएक्शन हो जाएगी, NaNH2 प्रेजेंट ही है, सबसे पहले ये कन्वर्ट हो जाएगा Cl और ये यहां से ट्रिपल बॉन्ड Na, Na की रिएक्शन CH3I से कराओगे तो ये मिल जाएगा हमें Cl और ये आ जाएगा ट्रिपल बॉन्ड C और यहां पर आ जाएगा CH3 और हमारा ये फाइनल प्रोडक्ट बन जाएगा, ठीक है। तो देखें तो अगर हमें NaNH2 की कितनी की जरूरत पड़ी, एक तो इस HCl, इस HCl के एलिमिनेशन के लिए जरूरत पड़ी, एक ये दो HCl के लिए एलिमिनेशन की जरूरत पड़ी, तो B की वैल्यू कितनी आ गई 3, जबकि PCl5 ने दो जगह वर्क किया तो A की वैल्यू कितनी आ गई 2, तो आंसर कितना आ गया 2 प्लस 3 इज इक्वल टू क्या था बेटा 5, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 5 है हमारे पास, the order of the following reaction, following reaction का हमें ऑर्डर निकालना है, what is the order of following reaction, ठीक है। तो ऑर्डर ऑफ फॉलोइंग रिएक्शन हमें देखना है। यहां पर जरा देखें तो H2SO4 हीट कर रहे हैं, मतलब डिहाइड्रेशन परफॉर्म कर रहे हैं, और डिहाइड्रेशन का मतलब एलिमिनेशन रिएक्शन आ गई। अब हमें यहां पर देखना ये कि एलिमिनेशन हमारा यूनिमोलिकुलर फर्स्ट ऑर्डर है या बाइमोलिकुलर हमारे पास केमिकल रिएक्शन है। तो यहां पर ये हमारे पास कौन सा अल्कोहल दिख रहा है, 2 डिग्री अल्कोहल दिख रहा है, ठीक है भाई। स्टेबल कार्बोकैटायन को प्रोड्यूस करने जा रहा है, जिसकी वजह से हम लोग कह सकते हैं कि इसका ऑर्डर क्या आएगा 1। ये फर्स्ट ऑर्डर ऑफ काइनेटिक्स से इवन मैकेनिज्म करेगा और एल्कीन को प्रोड्यूस कर देगा एज अ प्रोडक्ट। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है क्वेश्चन नंबर सिक्स। हमारे पास ये कंपाउंड दिया है और इस कंपाउंड को हम लोग इथाइल अल्कोहल के साथ ट्रीट करा रहे हैं। दो तरह का दे रखा है कि अगर हमारा सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो रहा है तो इंक्लूडिंग आइसोमर्स स्टीरियोमर्स को हमें देखना है, और अगर हमारा एलिमिनेशन हो रहा है तो हमें प्रोडक्ट को कैलकुलेट करना है। दोनों ही कंडीशन में प्रोडक्ट को कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो यहां पर जरा देखें तो इस केस में सबसे पहले हम लोग सब्स्टिट्यूशन देखते हैं। तो बेटा अगर ये बी आर हट रहा है, ठीक है, ये बी आर हटेगा, इस बी आर के हटने पर पहला प्रोडक्ट हमारे पास आ जाएगा C H three C P H C H three directly without rearrangement, C H C H three, यहां से आ गया ओ सी टू एच फाइव, ठीक है। ये कायरल सेंटर जनरेट हुआ जिससे मिल गया एक आर और एक एस, ठीक बात क्लियर है। अब अगर ये यहां से हटा तो ये कार्बोकैटायन बना। अगर हम लोग यहां से इसकी मिथाइल शिफ्ट करा दें तो मिथाइल शिफ्ट कराने पर हमें क्या मिलेगा, C H three C P H, यहां पर आ जाएगा ओ सी टू एच फाइव, इधर आ जाएगा C C H three C H three और एच, ठीक है। ये तो इसका हो गया, ये भी कायरल सेंटर, सब्स्टिट्यूशन में यही इसका प्रोडक्ट पॉसिबल है, मतलब यहां से दो मिलेंगे, ये भी कायरल है तो ये भी क्या मिल जाएगा आर प्लस एस, तो दो प्रोडक्ट ये, दो प्रोडक्ट ये, <clears throat> मतलब यहां पर हमारे पास कितने आ गए, चार, ठीक। अब आगे देखते हैं चार के बाद क्या हम लोग देख सकते हैं कि भाई कहां कहां एलिमिनेशन तो हो गया हमारा, ओ सॉरी सब्स्टिट्यूशन हो गया। अब हम लोग एलिमिनेशन प्रोडक्ट को देख लेते हैं, ठीक है। एलिमिनेशन प्रोडक्ट में पॉसिबल प्रोडक्ट देखने हैं। अब देखो बेटा, इसको ये बी आर हटाओगे, ये बी आर हटाओगे इस एच के साथ हट सकता है, तो पहला प्रोडक्ट हमारे पास आ जाएगा कौन सा, सी एच थ्री, भले ही वो C P H C H three, यहां से आ गया C H double bond C H two, कोई जी आई पॉसिबल नहीं है, मतलब एक पहला प्रोडक्ट तो हो गया ये, ठीक है। अब बी आर हटने के बाद ये कार्बोकैटायन बना, मैंने इसकी मिथाइल शिफ्ट की तो ये कार्बोकैटायन बन गया C H three C P H C H C H three C H three और पॉजिटिव चार्ज इधर। अब यहां से दो प्रोडक्ट बन सकते हैं, पहला प्रोडक्ट इधर से बन सकता है और दूसरा प्रोडक्ट इधर से, मतलब C H two double bond C P H C H C H three C H three, दूसरा प्रोडक्ट इधर से C H three C P H double bond C C S three और सी एस थ्री, ठीक है। ना तो ये जी आई कर रहा है ना तो ये जी आई। टोटल इसके कितने प्रोडक्ट आ गए, एक, दो और ये क्या बेटा थर्ड प्रोडक्ट। तो यहां पर हम लोग एक्स और वाई के टर्म्स में लिखें तो एलिमिनेशन से कितने मिले थे चार, सब्स्टिट्यूशन से कितने मिले थे चार, एलिमिनेशन से कितने मिल गए तीन। तो एक्स और वाई के टर्म्स में क्या लिखोगे भाई 43, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है maximum number of the mole of C S three M G B R can be consumed by, maximum number of mole of C S three M G B R can be consumed by phosgene, phosgene C O C L two, ठीक है। फॉस्जीन का फॉर्मूला C O C L two. देखते हैं भाई फॉस्जीन ये हमारे पास है C double bond O C L C L. पहला मोल हमने लिया C S three M G B R का, सी एच थ्री आया, सी एल गया, प्रोडक्ट बन गया क्या भाई C L C double bond O C S three, ठीक बात। उसके बाद दोबारा से अटैक करा देते हैं, क्या बन जाएगा भाई इधर C S three C double bond O C S three बन गया क्या भाई एसीटोन। एसीटोन पर दोबारा से रिएक्शन कराते हैं किसकी भाई C S three M G I की, तो फिर से अटैक हो जाएगा, क्या बन जाएगा C S three C O H C S three C S three. तो भाई कितने मोल अटैक कर सकते हैं, एक, दो और तीन। कितने मोल अटैक कर सकते हैं, तीन मोल अटैक पॉसिबल है फॉस्जीन के ऊपर C S three M G I का या C S three M G C L का, ठीक है बेटा। इसका आंसर आ जाएगा थर्ड। क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलते हैं, तो क्वेश्चन नंबर एट्थ की तरफ। अमंग द फॉलोइंग जो हमारे पास फॉलोइंग एक्स का है, हमारे पास इलेक्ट्रोफाइल और वाई जो है वो न्यूक्लियोफाइल है, और एक्स और वाई के फॉर्म में हमें रिपोर्ट करना है, इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल पहचानना है। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं भाई हमारा इलेक्ट्रोफाइल कौन सा है और न्यूक्लियोफाइल कौन सा है। Electrophile C S three positive, electrophile N O two positive, electrophile B R positive, electrophile H positive, electrophile A L C L three electrophile, ये वाला भी हमारा क्या भाई इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, ये वाला भी क्या इलेक्ट्रोफाइल। तो अगर हम लोग इलेक्ट्रोफाइल देखें तो इलेक्ट्रोफाइल कितने आ गए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात। तो एक्स तो हमारा कितना आ गया भाई सेवन। अब देख लेते हैं न्यूक्लियोफाइल, न्यूक्लियोफाइल कौन बचा, आई निगेटिव, निगेटिव चार्ज है, अमोनिया लोन पेयर है दो, सी एस थ्री निगेटिव तीन, उसके बाद सी एल निगेटिव चार, उसके बाद अल्कोहल ये हमारे पास C S three O H कितना आ गया भाई, ये ऑक्सीजन लोन पेयर देगा पांच, तो ये आ गया कितना भाई पांच। तो हम लोग क्या लिखेंगे एक्स वाई के टर्म्स में सेवेंटी फाइव, ठीक है बेटा, एक्स वाई के टर्म्स में क्या आ जाएगा सेवेंटी फाइव। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हमारे पास, बोल रहा है when ortho dibromo is subjected to mononitration the X number of product are formed. When the meta dinitro is subjected to mononitration the Y product are formed. Ortho dibromo बनाते हैं, ये ये आ गया Br और यहां पर Br। यहां पर पॉसिबल पोजीशन देख लेते हैं। हम लोग को पता है halogens are ortho para directing group, ortho para directing group होते हैं हेलोजन्स। तो भाई यहां पर हमारे पास एक तो पोजीशन ये पैरा वाली खाली पड़ी है, ठीक, और एक ये पोजीशन खाली पड़ी है ऑर्थो वाली। तो भाई ये तो x बराबर कितना आ गया, दो। अब जरा देखते हैं हम लोग क्या भाई x, अब हम लोग देख लेते हैं कौन सा क्या दे रखा है, आ, डाइब्रोमो ऑर्थो और उसके बाद बोल रहा है मेटा। यहां पर हमारे पास बी आर लगा दिया और यहां पर भी बी आर लगा दिया, ठीक है, देख लेते हैं। देखो इसके रिस्पेक्टिव ये आ गया क्या भाई, एक ऑर्थो पोजीशन, ये आ गई क्या भाई इसकी पैरा पोजीशन, और एक पोजीशन हमारे पास ये वाली आ गई। तो इसके कितनी पोजीशन आ गई भाई, तीन। तो हमारे पास एक्स वाई के टर्म्स में आंसर लिखोगे तो कितना आ जाएगा भाई, ट्वेंटी थ्री, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दे रखा है अल्कोहल PCl5 NaS से रिएक्शन, उसके बाद OH, उसके बाद X और उसके बाद कह रहा है how many number of SN2 reaction are take place, कौन कौन सी SN2 reaction take place करेंगी, ठीक है। देखो बेटा, जब PCl5 से OH को सब्स्टिट्यूट कर रहे हो, PCl5 की OH के साथ में रिएक्शन करा रहे हो, बेंजाइल अल्कोहल है, यहां पर भी हमारा क्या टेक प्लेस करेगा भाई, SN2, ठीक है। NaS के साथ में रिएक्शन कराओगे, Cl को हटा के SH लगाओगे, यहां भी क्या टेक प्लेस करेगा हमारे पास SN2। उसके बाद हम लोगों ने SH से OH को सब्स्टिट्यूट किया, SH से OH को सब्स्टिट्यूट करोगे, ठीक है, यहां से तो हमारे पास SH था, SH से क्या बन जाएगा भाई, OH निगेटिव आयन है, OH निगेटिव आयन हटेगा तो ये बन जाएगा S निगेटिव। तो यहां पर तो सिंपल एसिड बेस रिएक्शन है, ये हो गया दो। उसके बाद हमारे पास रिएक्शन करा रहे हैं X कंपाउंड से, जिसके थ्रू बन रहा है ये, तो X निगेटिव अटैक कर रहा है किसी भी फर्दर कंपाउंड पे, तो यहां भी क्या हो रही है भाई SN2, ठीक है। तभी हमारे पास ईथर टाइप का रिएक्शन, जो विलियमसन वाली रिएक्शन थी, वहां पर हमने सोडियम का, सोडियम के साथ में हैलाइड को यूज किया था, यहाँ पर S निगेटिव को यूज कर लेते हैं अल्कोहल, वहां पर एल्कोक्साइड था, यहाँ थायोक्साइड अटैक करा दिया। समझ आ रहा है ना बेटा? ये आएगा PH CH2S माइनस जो यहां से बना, इसने अटैक किया फर्दर ऐसे कंपाउंड पर, ठीक है, तो जिससे प्रोडक्ट क्या बन गया ये, तो SN2 टोटल कितनी आ गई, एक दो और तीन, तीन SN2 हमारे पास आ जाएंगे। आई थिंक सभी का क्वेश्चन पेपर बहुत बढ़िया रहा होगा। ये हमारा पैराग्राफ फर्स्ट है। पैराग्राफ फर्स्ट में हमारे पास एक स्कीम ऑफ रिएक्शंस दे रखी है, कई सारी रिएक्शंस जिनमें कई सारे कंपाउंड बन रहे हैं।
कंपाउंड हमारे पास ए है C eight H thirteen B R और उसकी रिएक्शन एच बी आर के साथ में कराई है और एच बी आर के साथ कराने के बाद हमारे पास मीजो कंपाउंड और एक रेसिमिनेटेड कंपाउंड का फॉर्मेशन हुआ है। ठीक है, अब देखते हैं हमारे पास पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है कंपाउंड ए, कंपाउंड ए कैसा होगा? कंपाउंड ए एक ऐसा कंपाउंड है जो दो प्रोडक्ट प्रोड्यूस कर रहा है। पहला वो एक मीजो प्रोडक्ट को भी प्रोड्यूस कर रहा है और दूसरा वो एक रेसिमिनेटेड प्रोडक्ट को भी प्रोड्यूस कर रहा है। कुल मिला के हमें गिवन कंपाउंड में एचबीआर का एडिशन करा के देखना है कि ऐसा कौन सा कंपाउंड है जो मीजो और रेसिमिनेटेड दोनों ही प्रोडक्ट को प्रोड्यूस कर सके। मीजो के लिए हमें प्लेन ऑफ सिमेट्री की रिक्वायरमेंट है। ठीक है, तो अगर हम लोग कंपाउंड फर्स्ट में एचबीआर का एडिशन कराएं तो कंपाउंड फर्स्ट के एचबीआर के एडिशन के थ्रू कंपाउंड फर्स्ट में डबल बॉन्ड पर अगर एचबीआर का एडिशन कराया जाए तो यहां पर बीआर हमारा अटैच हो जाएगा। ठीक है, और इस बीआर के एडिशन के थ्रू हम लोग देख सकते हैं कि यहां पर मीजो कंपाउंड भी बन सकता है और रेसिमिनेटेड कंपाउंड भी बन सकता है। It mean to say that compound first जो होगा वो हमारा कंपाउंड ए रहा होगा जो एचबीआर के एडिशन के थ्रू रेसिमिनेटेड और मीजो दोनों ही प्रोडक्ट को प्रोड्यूस कर सकता है। तो हमारा पहले क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा बेटा? फर्स्ट। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है हमारे पास question number second. Question number second में है, क्वेश्चन नंबर सेकंड है कंपाउंड बी। बी क्या है? बी कंपाउंड हमारे पास जो गिवन है वो मीजो कंपाउंड है। तो सिंपल सा हमें यहां देखना है what is the meso compound. तो साफ दिख रहा होगा this compound is a meso compound. So answer हमारा क्या आ जाएगा बेटा? थर्ड। डन, ओके नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। ये हमारे पास पैराग्राफ सेकंड है और पैराग्राफ सेकंड में हमारे पास क्वेश्चंस गिवन है। पैराग्राफ सेकंड में है कि हमारे पास कंपाउंड था C S three C L C N, C N का अटैक कराया जिससे कंपाउंड बी बना, बी का पार्शियल हाइड्रोलाइसिस कराया और इस पार्शियल हाइड्रोलाइसिस से हमारे पास सी बना, सी फर्दर डी और ई को प्रोड्यूस कर रहा है। अगर हम लोग देखें तो कह रहा है compound C N, C N negative का अटैक कराएंगे सी एल से, तो ऑब्वियस सी बात है सी एल के सी एन से हटने के बाद हमारे पास सी एल हटेगा तो सी एन आएगा, तो आंसर क्या आ जाएगा भाई? फर्स्ट। ठीक है, उसके बाद बोल रहा है कि पार्शियल हाइड्रोलाइसिस से सी बना, अगर हम लोग साइनाइड का पार्शियल हाइड्रोलाइसिस कराएंगे तो प्रोडक्ट क्या बनेगा भाई? अमाइड। डन, ओके आगे देखते हैं। पैराग्राफ थर्ड, एक हमारे पास सीक्वेंस रिएक्शन दे रखी है। यहां पर हमारे पास ये NH2 है और इसकी रिएक्शन हमारे पास कराई है, एक मिनट वेट करेंगे। NH2 की रिएक्शन हमारे पास HNO2 के साथ कराई है। NH2 की रिएक्शन जब हम लोग HNO2 के साथ कराते हैं तो ये एक टाइप का SN1 chemical reaction होता है और इस SN1 chemical reaction में कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन होता है। मतलब सबसे पहले ये कार्बोकैटायन बनेगा, इस कार्बोकैटायन को हम लोग रिंग एक्सपेंशन कर सकते हैं जिसके थ्रू ये O हटेगा और यहां पर हमारे पास आ जाएगा फोर मेंबर्ड रिंग, ठीक है, और जिससे बन जाएगा ये हमारे पास कीटोन। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है कि भाई हम लोगों ने क्या किया था, फोर मेंबर्ड वाले स्ट्रक्चर्स को रिएक्ट कराया था किसके साथ, परेसिड के साथ में, परेसिड के साथ रिएक्शन कराई है, तो परेसिड के साथ में एस्टर फॉर्मेशन टेक प्लेस करेगा, cyclic ester more hindered condition पर, और आंसर क्या आ जाएगा बेटा, सेकंड। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट पैराग्राफ नंबर हमारे पास है, that is the paragraph number four. Paragraph number four हमारे पास दे रखा है कि बेंजीन की रिएक्शन हम लोगों ने चार Cl2 के साथ में Fe के साथ में रिएक्शन कराई, जिससे हमारे पास C six H two C L four बना। उसको हमने वाटर के साथ में रिएक्शन कराया, बन गया C six H three O C L three. Further aldehyde के साथ रिएक्शन कराई है, रिएक्शन को आगे बढ़ाया। अब पहला हमारे पास क्वेश्चन है, what is the compound C. Compound C हमारे पास क्या है? तो कंपाउंड सी से पहले हमें कंपाउंड किसकी तरफ जाना पड़ेगा भाई, बी की तरफ। कंपाउंड बी पर अगर हम लोग बात करें तो हेलोजन जो है वो ऑर्थोपैरा डायरेक्टिंग ग्रुप होता है, मतलब चार हेलोजन कुछ इस तरह से लगे होंगे, Cl इसके Cl पर, यहां पर पैरा तो इसके Cl पर, सबके सब एक दूसरे के किसमें आ गए, पैरा पोजीशन पर। सबसे लेस हिंडर्ड कंडीशन में स्टेबल हमारे पास क्या होगा, ये स्ट्रक्चर होगा। अब यहां से क्या किया भाई, OH का अटैक करा दिया, OH का अटैक करा दो तो एक OH को एलिमिनेट करा दो यहां से, तो ये हमारे पास क्या बन गया भाई, एक OH इधर आ गया, एक OH इधर आ जाएगा, ये एक Cl, एक Cl और एक Cl, तो ये हमारा क्या बन गया भाई, कंपाउंड क्या बेटा, C, that is the C compound. And C compound का हमारा आंसर आ जाएगा, इसमें Cl है, इसमें C कंपाउंड का आंसर हमारे पास क्या आ जाएगा भाई, C compound answer is first, first answer हमारा C कंपाउंड आ जाएगा, ठीक है, that is the first answer. फिर से समझ लें, ortho para substituting, ortho para directing group है, चार बार हेलोजिनेशन कराया तो ये हमारे पास फोर या बोल सकते हैं टेट्रा क्लोरिनेटेड प्रोडक्ट मिला। इस टेट्रा क्लोरिनेटेड प्रोडक्ट को हमने OH के साथ रिएक्शन कराया, OH के साथ रिएक्शन करा के Cl को सब्स्टिट्यूट किया। सिंपल सी बात है, ये वाला H हटेगा बेंजाइन मैकेनिज्म के थ्रू, क्लियर है, बेंजाइन मैकेनिज्म के थ्रू ये वाला Cl हटा सकते हो, इस Cl को हटा करके क्या ले आओगे, OH। अब इसकी रिएक्शन किसके साथ करा रहे हैं, फॉर्मल्डिहाइड के साथ। देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन अगला है हमारे पास कंपाउंड डी बनाना है, तो हमारा कंपाउंड सी बना था ये, that is the compound C. Compound C हमारा था, ये OH था, उसके बाद यहां पर Cl था, यहां पर Cl था और यहां पर Cl था, ठीक है। अब अगर देखो तो फॉर्मल्डिहाइड की रिएक्शन है H, तो एक तरह का कंडेंसेशन, लेडर मानास कंडेंसेशन की तरह कुछ रिएक्शन होगी, और ये वाले H को हटाओगे क्योंकि formaldehyde HC double bond OH acid की प्रेजेंस में, एसिड से H पॉजिटिव लेता है, इधर अटैक कर जाता है और ये क्या बन जाता है, कार्बोकैटायन, लेडर मानास रिएक्शन।
OH, H, और यहां पर आ जाता है पॉजिटिव चार्ज। ये पॉजिटिव चार्ज इधर पर अटैक करेगा, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन दिखाएगा और हमारे पास प्रोडक्ट इसका क्या आ जाएगा भाई, इस पोजीशन पर अटैक करने पर आंसर क्या आ जाएगा इसका, फर्स्ट। ये हमारा क्या आ जाएगा, फर्स्ट आंसर। ठीक है, आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारा स्टार्ट हो रहा है सेक्शन जिसमें कि हम लोग मल्टीपल क्वेश्चन के बारे में बात कर रहे हैं। मल्टीपल क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन हमारे पास क्या है, पहला क्वेश्चन है कि फिनॉल है, फिनॉल का हमने सल्फोनेशन कराया दो डिफरेंट टेम्परेचर पर, एक 25 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पर, एक 100 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पर है। फर्स्ट कंपाउंड हमारे पास 25 डिग्री, 25 डिग्री पर हमारा ऑर्थो प्रोडक्ट डोमिनेटिंग होता है और रिएक्शन हमारी ortho product dominating low temperature means kinetically controlled होगी और बी प्रोडक्ट हमारा हायर टेम्परेचर पर बन रहा है, थर्मोडायनेमिकली कंट्रोल्ड होगी। ऑप्शन देखते हैं, A compound and B compound are first and second respectively, सही आंसर है। फर्स्ट हमारा ऑर्थो प्रोडक्ट, सेकंड हमारा ये वाला प्रोडक्ट। ठीक है बेटा, ये वाला बिल्कुल करेक्ट आंसर है। फर्स्ट हमारा ऑर्थो प्रोडक्ट आ जाएगा और बी हमारा बी हमारा सेकंड प्रोडक्ट आ जाएगा, पैरा प्रोडक्ट। उसके बाद सेकंड ऑप्शन है, the compound first is the major product at the lower temperature under the kinetically controlled reaction. Compound first जो है मेजर प्रोडक्ट है under the kinetically controlled reaction, low temperature पर काइनेटिकली कंट्रोल्ड प्रोडक्ट मिलता है। थर्ड क्वेश्चन है, the compound second is the major product at the high temperature, high temperature पर थर्मोडायनेमिकली प्रोडक्ट मिलता है, सही है। फोर्थ है, the compound four is more stable as compare to compound second is more stable as compare to first. Simple सी बात है, ये एक सिमेट्रिकल कंपाउंड है और ये एक अनसिमेट्रिकल कंपाउंड है, बहुत ज्यादा हिंड्रेंस है, मतलब second is more stable as compare to first. मतलब हमारे मल्टीपल ऑप्शन क्वेश्चन में फर्स्ट क्वेश्चन के answer option first, second, third, fourth, तीनों चार के चारों ऑप्शन क्या है भाई, करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन में दो चीजें हम लोगों ने एक साथ की है। <clears throat> क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, phenol is generally not change with the NaBH4 oblique water. 1,3 and 1,4 dibenzenoil, मतलब डाइबेंजोइल जो होता है, and 1,2,3 tribenzoyl are under change this condition. However 1,2,3 benzene triol gives the higher yield at the product B. Product B के फॉर्म में एक हायर प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करता है। ठीक है, अब यहां पर दो चीजें हैं, एक तो हमारे पास NaBH4 है। NaBH4 का काम क्या है, NaBH4 रिड्यूसिंग एजेंट है, बहुत बढ़िया, और H3 पॉजिटिव की प्रेजेंस में यहां पर टेटोमेरिज्म होगी। तो सबसे पहले ध्यान रखना है, सबसे पहले इस पूरी पर्टिकुलर केमिकल रिएक्शन के अंदर परफॉर्म करेगा टेटोमेरिज्म।
ठीक है, टेटोमेरिज्म परफॉर्म कराओगे ये वाला, जैसे सपोज ये एक हमारा OH टेटोमेरिजाइज हो रहा है कुछ इस तरह से, OH यहां पर है OH, यहां पर है OH, ये हमारे पास था डबल बॉन्ड, इधर एक डबल बॉन्ड, एक इधर डबल बॉन्ड। तो बेटा डबल बॉन्ड इधर आएगा और H हमारा इधर चला जाएगा, तो पहला टेटोमेरिज्म ये आएगा हमारे पास OH, OH, this and this, और यहां पर आ जाएगा डबल बॉन्ड। NaBH4 इसको रिड्यूस करेगा, प्रोडक्ट बनेगा, फिर से टेटोमेरिज्म कराओगे एक प्रोडक्ट का, और हमारे पास फाइनल आंसर इसका क्या आ जाएगा बेटा, थर्ड। टेटोमेरिज्म विद रिडक्शन हमारे पास product of final reaction is third. अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन भी हमारे पास बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन जनरली हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। यहां पर हमारे पास पहला ब्रेकेज टेक प्लेस करेगा HI के साथ, तो यहां पर H और यहां पर क्या भाई, यहां पर H आ जाएगा और यहां पर क्या आ जाएगा I। तो यहां से जरा हम लोग देखें तो ये हमारे पास तो ये हो गया H और ये हो गया I। तो पहला हमारे पास आ जाएगा प्रोडक्ट कुछ इस तरह का, इस पर आ जाएगा OH, यहां पर आ जाएगा NO2, उसके साथ क्योंकि एक्सेस पे है तो रिएक्शन को कई बार कराना पड़ेगा, और टेम्परेचर भी 40 डिग्री सेंटीग्रेड है, इसका भी इंपॉर्टेंट रोल है। ये हमारे पास आ जाएगा CH2I और यहां पर आ जाएगा CH3, sorry OCH3, that is OCH3, ठीक है। <clears throat> अब देखो बेटा OCH3 का तो कंफर्म है कि OCH3 के केस में अगर हम लोग बात करें तो OCH3 में हमारे पास CH3 हटेगा, H आ जाएगा, OH बन जाएगा हमारे पास, तो ये हमारा कंपाउंड आ जाएगा कौन सा भाई, ये वाला, ठीक है। अब हमारे पास क्या है कि अगर हम लोग इसके केस में बात करें तो ये OH है, इलेक्ट्रॉन विड्राइंग सब्स्टिट्यूएंट लगा है। जब कभी भी किसी भी फिनॉल के अंदर इलेक्ट्रॉन विड्राइंग सब्स्टिट्यूएंट लगा होता है, जनरली फिनॉल का OH HI के साथ सब्स्टिट्यूशन नहीं देता, लेकिन अगर इलेक्ट्रॉन विड्राइंग सब्स्टिट्यूएंट लगा हुआ है तो इलेक्ट्रॉन विड्राइंग सब्स्टिट्यूएंट की प्रेजेंस में OH भी रिप्लेस होगा और क्या आएगा भाई, I, जिसके थ्रू हमारा जो प्रोडक्ट फर्स्ट आ गया BNC, that is क्या भाई, फर्स्ट। सेकंड केस में तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ब्रेकिंग यहां पर होगी क्योंकि इलेक्ट्रॉन विड्राइंग सब्स्टिट्यूएंट नहीं है, इसलिए फर्दर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग है तब भी नहीं OH जाएगा और इलेक्ट्रॉन विड्राइंग है तब भी इलेक्ट्रॉन विड्राइंग है तब जाएगा। तो यहां पर आ जाएगा क्या भाई, H और यह क्या हो जाएगा I। तो ये हमारे पास OH और ये क्या बन गया I। तो यहां पर फिर से वही, तो आंसर कौन सा आ जाएगा भाई, सेकंड। तो अगर हम लोग देखें तो हमारा ऑप्शन कौन सा सही है, फर्स्ट और सेकंड। फिर से समझा रहा हूं, इलेक्ट्रॉन विड्राइंग सब्स्टिट्यूएंट की प्रेजेंस में फिनॉल जो OH ग्रुप होगा जो बेंजीन के साथ डायरेक्टली कनेक्टेड है वो भी सब्स्टिट्यूट होकर के आई से सब्स्टिट्यूट हो जाएगा, जिससे प्रोडक्ट बनेगा ये। और अगर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग सब्स्टिट्यूएंट लगा है या कोई सब्स्टिट्यूएंट नहीं लगा है, उस केस में OH का सब्स्टिट्यूशन पॉसिबल नहीं होता। ठीक है, तो आंसर इसका आ जाएगा फर्स्ट एंड सेकंड। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहां पर बेटा एक छोटा सा करेक्शन है। ये जो हमारे पास, अ, NH2 है ये कन्वर्ट हो जाएगा OH में। ये हमारे पास पैरानेप्थेनॉल लिखा हुआ है लेकिन वहां पर नहीं है, पैरानेप्थेनॉल यहां पर आएगा। ठीक है, ये बड़ी सिंपल सी और बहुत इंपॉर्टेंट केमिकल रिएक्शन है जिसे हम लोग बोलते हैं Bucherer reaction. That is the Bucherer reaction, जहां पर हमारे पास जो अल्फा नेप्थाइल अमाइन होता है वो अल्फा नेप्थेनॉल में कन्वर्ट होता है और ये रिएक्शन टेक प्लेस करती है एक्वस सोडियम बाइसल्फाइड के प्रेजेंस में। और अगर हम लोग अमोनियम बाइसल्फाइड के साथ और अमोनिया के साथ डायरेक्टली हीट कर देते हैं तो दोबारा से किसमें कन्वर्ट हो जाता है, अल्फा नेप्थलाइल अमीन में। That is the important chemical reaction, Bucherer chemical reaction, and it is reversible in nature. Next question देखते हैं। ये हमारे पास एक क्वेश्चन दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर 5, which of the following statement are correct about the following chemical reaction. यहां पर हमारे पास जाइलीन है, इस जाइलीन को हमने एरियल ऑक्सीडेशन कराया। जाइलीन का अगर हम लोग ऑक्सीडेशन कराएंगे तो यहां पर ये प्रोडक्ट का प्रोडक्शन हुआ है। ठीक है, अब ठीक है, इस पर हम लोगों ने S3O पॉजिटिव का अटैक कराया। S3O पॉजिटिव का अगर अटैक कराया जाए तो ये हमारे पास S3O पॉजिटिव के अटैक की वजह से ये हट जाएगा और ये हमारे पास आ जाएगा CH2O पॉजिटिव और ये हमारे पास ये CH3। अब यहां पर दो टाइप का माइग्रेशन होगा। पहला तो ये हाइड्रोजन माइग्रेट करेगा, ठीक है, और जब ये हाइड्रोजन माइग्रेट करेगा तो ये हमारा एक इंटरमीडिएट बनेगा, दैट इज CH पॉजिटिव और OH, और यहां पर आ जाएगा CH3। और दूसरा पूरा का पूरा ये ग्रुप माइग्रेट कर जाएगा, हमारे पास आ जाएगा CH, ये वाला अगर पूरा का पूरा ग्रुप माइग्रेट करता है तो ये आ जाएगा CH2 पॉजिटिव O दिस वन. दो टाइप का माइग्रेशन है बेटा, पहला तो हाइड्रोजन का माइग्रेशन है और दूसरा हमारे इस ग्रुप का माइग्रेशन है। दो टाइप का माइग्रेशन हमारे पास है, ठीक बात है। अब इस पर तो कोई दिक्कत नहीं, इस पर वाटर का एडिशन कराओगे तो यहां से प्रोडक्ट आ जाएगा क्या बेटा, ये, ये आ गया C डबल बॉन्ड ओ एच, और यहां से प्रोडक्ट आ जाएगा, माइग्रेशन अगर हम लोग करा देते हैं तो ये यहां से एच ओ एच इधर आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारे पास सी एच ओ एच के टर्म्स में, ये माइग्रेट यहां से कर जाएगा। सबसे पहले तो ओ एच आएगा इस पर, C H two O H O, यहां से सी एच थ्री, फिर से माइग्रेट एच, एच, एच टू ओ का अटैक करा दोगे तो ये ओ एच इधर, ये एच इधर, तो यहां से हमारे पास आ जाएगा क्या बेटा, ये प्रोडक्ट आ जाएगा ये आ गया OH, यहां पर आ जाएगा CH3, ये बन जाएगा CH H H OH and OH। Obvious सी बात है ये कन्वर्ट हो जाएगा किसमें बेटा, फॉर्मल्डिहाइड में। ठीक, अब बात करते हैं स्टेटमेंट्स के बारे में। ठीक है, पहला दे रखा है compound D is a major product having the 68% in E is the minor product. देखते हैं जो कंपाउंड डी बना वो ये है हमारे पास, that is the compound D, that is the compound D. ये हमारा क्या है, कंपाउंड डी है। और जो हमारा कंपाउंड ई बना वो हमारा ये है। अब कंपाउंड डी बन रहा है एक स्टेबल कार्बोकैटायन से, जबकि ये क्या है, अनस्टेबल है as compare to this one. देखो ना भाई, ये क्या है, रेजोनेंस कर रहा है, तो इसका मतलब ये स्टेबल कार्बोकैटायन है और ये लेस स्टेबल कार्बोकैटायन है, मतलब D is major and E is minor, मतलब फर्स्ट आंसर तो हो गया करेक्ट। अब बोला है कंपाउंड डी इज माइनर, गलत बात। कंपाउंड आ जाते हैं थर्ड में, the aldehyde D arise from the migration of hydrogen, सही बात है, जब हमने हाइड्रोजन का माइग्रेशन कराया तभी एल्डिहाइड बना, मतलब हमारा aldehyde D migration of hydrogen से है, जबकि ई जो कि क्रिस्टल है that is migration of the paratolyl, paratolyl group के माइग्रेशन की वजह से हुआ है, मतलब ऑप्शन थर्ड भी सही है। अब बोला है H is a better migrator, H better migrator है, सही बात है, वो अच्छा माइग्रेटर होता है जिसके माइग्रेशन से कार्बोकैटायन स्टेबल बने, मतलब हमारा आंसर कौन सा सही हो जाएगा बेटा, फोर्थ भी। तो आंसर कौन कौन से सही है, फर्स्ट सही है हमारे पास, थर्ड सही है, और आंसर कौन सा सही है बेटा, फोर्थ। क्लियर है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारे पास, which of the following statement is correct. पहला है POH has the higher boiling point as compare to SH, ठीक बात है, इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी, इसका मतलब इसका बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा बेटा, ज्यादा। ठीक है, अगला P hydroquinone has the higher melting point as compare to catechol, simple सी बात है, इंटरमोलिकुलर इंटरेक्शन ज्यादा होता है, पैरा का मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा हो जाएगा। Orthonitrophenol has the lower boiling point as compare to meta and para. Orthonitrophenol में इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी, बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज कर जाएगा, सही है। फोर्थ है orthohydroxy benzaldehyde has is more soluble in water as compare to para and meta. Orthohydroxy orthohydroxy benzaldehyde में इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी, जिसकी वजह से वो वाटर के साथ में कम इंटरेक्ट होगा, मतलब उसकी सॉल्युबिलिटी कम होगी, जबकि यहां पर दे रखा है मोर सॉल्युबल इन वाटर, मतलब ये ऑप्शन गलत है। तो हमारे आंसर कौन कौन से सही हो जाएंगे, second third, second first second and third. Clear है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following statement are wrong. कौन सा स्टेटमेंट गलत है? पहला हमारे पास है टीएचएफ। टीएचएफ का मतलब हो गया टेट्राहाइड्रोफिनॉन, ये हमारा टेट्राहाइड्रोफिनॉन फिनॉर फिनॉर आ गया। उसके बाद है अगला हमारे पास है डीएचएफ। डीएचएफ हमारे पास डाई हाइड्रोफिनॉल, ये हमारा डाईहाइड्रोफिनॉल हो गया, और उसके बाद हो गया हमारे पास फ्यूरॉन, फ्यूरॉन हमारे पास ये आ गया, ठीक है। ये हमारा टीएचएफ है, ये हमारा डीएचएफ है और ये हमारे पास फ्यूरॉन है, ठीक। अब बात करते हैं, बोला है THF tetrahydrofuran is stronger base as compare to diethyl ether. ये एक स्ट्रॉन्गर बेस है डाईइथाइल ईथर के कंपैरिजन में, ठीक है। It is a stronger base as compare to diethyl ether. Diethyl ether हमारे पास ये आ गया C two H five O, C two H five O H. Electron density यहां पर ज्यादा है, एक बेहतर रीजन की तरह ऐड करेगा, मतलब ये वाला जो स्टेटमेंट है वो करेक्ट है, बट हमसे यहां पर पूछा क्या है भाई, रॉन्ग स्टेटमेंट, ठीक। तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन तो नहीं होगा। Diisopropyl ether is stronger Lewis base as compare to diethyl ether. Diisopropyl ether is stronger base as compare to diethyl. Diisopropyl ये आ गया हमारे पास, ठीक है, और ये हमारे पास है डाईइथाइल, डाईइथाइल हमारे पास ये, यहां पर हिंड्रेंस बहुत ज्यादा है, बहुत कम देगा, मतलब लेस बेसिक है, ये वाला ऑप्शन तो हो गया गलत, मतलब ये हमारा सही हो गया, ये स्टेटमेंट हमारा गलत है। THF is stronger Lewis base as compare to DHF, एक स्ट्रॉन्गर लुईस बेस है, ये हमारे पास सिंपल सी बात है, इलेक्ट्रॉन ज्यादा डोनेट कर सकता है, जबकि यहां पर डबल बॉन्ड करेक्टर आ गए, इसका क्या हो गया भाई, कम, ठीक है। अगला है furan is stronger Lewis base as compare to THF. Furan में पंगा है क्योंकि डबल बॉन्ड ज्यादा आ गए, और दूसरा ऑक्सीजन लोन पेयर में टेक पार्ट कर रहा है, यहां पर ऑक्सीजन केवल एक जगह टेक पार्ट कर रहा है, यहां पर दो जगह, मतलब हमारा जो फोर्थ ऑप्शन है वो क्या है भाई, गलत। जो फ्यूरॉन होगा is stronger base as compare to Lewis base, गलत है। DHF is stronger Lewis base as compare to furan, clear है। तो इस क्वेश्चन के हमारे पास आंसर कौन कौन से आ जाएंगे बेटा, सेकंड एंड फोर्थ। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है OH group in alcohol can be replace by, आसानी से रिप्लेस कर सकते हैं SOCl2 से, आसानी से रिप्लेस कर सकते हैं हम लोग, आसानी से रिप्लेस कर सकते हैं SOCl2 से, PCl5 से, P plus Cl2 से, लेकिन Cl2 से आसानी से रिप्लेस या Cl2 से विस्थापित नहीं किया जा सकता, नहीं रिप्लेस हो सकता। तो हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा भाई, our answer is first, first, third and fourth. Done है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है which of the following is feasible for the formation of one propoxy, one propoxy two methyl propane. Propane बना लिया, one propoxy two methyl propane, कौन सा one propoxy two methyl propane बनाएगा? तो ये हमारे पास हो गया प्रोपेन, इस पे लगा दिया प्रोपॉक्सी और यहां पे लगा दिया टू मिथाइल प्रोपेन। किसके through one propoxy two methyl propane का फॉर्मेशन पॉसिबल है? ठीक है, तो जरा देखते हैं, पहले वाले आंसर को देखें। पहला वाला है हमारे पास ओ एन ए, इसका अगर स्ट्रक्चर देखा जाए तो क्या आएगा भाई, C H C H three C H three C H two O N A, बगल में क्या है C L C H two C H two C H three, ये एन ए हटा और हमारा मिल गया प्रोपॉक्सी प्रोपेन। मतलब पहला आंसर करेक्ट है, पहले से आसानी से बनाया जा सकता है। सेकंड वाले केस में देख लेते हैं, सेकंड वाला ये है C H M E M E C H two C L और यहां है N A O C H two C H two M E, ये भी वाला भी निकल गया हमारे पास, ये वाला बन गया। मतलब फर्स्ट और सेकंड क्या हो गए भाई, गलत हो, फर्स्ट और सेकंड हमारे सही है। Williamson reaction. Alkoxy mercuration and demercuration of this one, इससे पॉसिबल नहीं है। Alkoxy mercuration and demercuration of propane, इससे भी पॉसिबल नहीं है। हमारा आंसर क्या आ जाएगा भाई, नाइन्थ में आंसर हमारे पास आ जाएगा, नाइन्थ का आंसर हो जाएगा हमारे पास फर्स्ट और सेकंड। फर्स्ट और सेकंड में विलियमसन रिएक्शन में दिए गए रीजेंट के थ्रू हम लोग वन प्रोपॉक्सी टू मिथाइल प्रोपेन का फॉर्मेशन कर सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the ester on the reaction with the ethyl magnesium bromide, ethyl magnesium bromide या इथाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड के साथ अगर रिएक्शन कराई जाए तो कौन कौन से अल्कोहल पॉसिबल है। एस्टर हमारे पास है, एस्टर का अगर देखें तो एस्टर में ग्रुप आ गया हमारे पास C double bond O O और यहां पर ग्रुप लगेगा। यहां से कराओगे तो हमारे पास यहां से भी बनता है क्या भाई अल्कोहल, और इधर से भी अल्कोहल का फॉर्मेशन होता है। वन डिग्री भी बनेगा, टू डिग्री भी बनेगा और थ्री डिग्री भी बनेगा। ऑप्शन हमारे हो जाएंगे वन टू थ्री। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, बोल रहा है phenol can be prepared, phenol किसके थ्रू प्रिपेयर्ड किया जाता है? निम्न में से इन केमिकल रिएक्शंस में से कौन सी केमिकल रिएक्शन से फिनॉल का पॉसिबिलिटी है? पहला है hydrolysis of the chlorobenzene in aqueous solution, possible नहीं है, ठीक है। Heating of heating of sodium salicylate, sodium salicylate का डीकार्बोक्सिलेशन करोगे आसानी से फिनॉल का फॉर्मेशन पॉसिबल है। उसके बाद है cumene hypoperoxide with H two S O four, cumene hypoperoxide, cumene hypoperoxide हमारे पास ये बन गया भाई, देखो क्यूमीन हाइपोपरोक्साइड ये आ गया C H three C H three O and O and H, इससे भी फिनॉल का पॉसिबल है। उसके बाद है heating of benzene diazonium chloride with the dilute H two S O four, heating of benzene diazonium chloride with the dilute H two S O four, ये भी हमारे फिनॉल का फॉर्मेशन कर सकता है। मतलब आंसर हमारा हो जाएगा second, third and fourth. Done. अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास दिया हुआ है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये।
नेक्स्ट क्वेश्चन में, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है हमारे पास, ये हमारे पास रिएक्शन है फ्लोरीन NaNH2, ठीक है, प्रोडक्ट का फॉर्मेशन है। Which of the following statements are correct about the reaction, कौन सा कौन सा जो है वो सही है। देखो भाई, यहां से अगर हम लोग देखें तो दो टाइप से अगर देखा जाए तो इस रिएक्शन में यहाँ पर फ्लोराइड हमारे पास है, यहाँ पर बेंजाइन मैकेनिज्म हमारा तो पक्का लगने वाला है। अगर बेंजाइन मैकेनिज्म लग रहा है तो फ्लोरीन की जगह हमारा NH2 ग्रुप आ सकता है, ड्यूटेरियम एक्सचेंज भी पॉसिबल है। तो पहला क्वेश्चन तो हमारा क्या हो गया सही, पहला ऑप्शन सही हो गया भाई, ड्यूटेरियम आ जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा सही आ जाएगा भाई, ठीक, NH2 आएगा, एक्सचेंज करोगे क्योंकि दोनों पोजीशन पर यहां बनेगा ना बेटा बेंजाइन, तो अटैक यहां भी पॉसिबल है, अटैक यहां भी पॉसिबल है, ऑप्शन क्या हो जाएगा बेटा फर्स्ट सही है। बोला है the second product in the is syn substitution, बिल्कुल सही बात, सेकंड प्रोडक्ट हमारा सिन सब्स्टिट्यूशन है। Third the reaction proceed by the benzyne mechanism, बिल्कुल सही बात, रिएक्शन बाय बेंजाइन मैकेनिज्म के थ्रू होगी। और उसके बाद लास्ट वन बोल रहा है the reaction is A R S N addition elimination, A R S N addition addition elimination reaction कह रहा है कि ये हमारा एडिशन के बाद एलिमिनेशन है, जबकि ये क्या है एलिमिनेशन एडिशन रिएक्शन है, मतलब फोर्थ ऑप्शन करेक्ट नहीं होगा, हमारा ऑप्शन आ जाएगा first second and third. Clear है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है हमारे पास, next one thirteen question, which are the following method best best preparation method for the cumene, कौन सा क्यूमीन के लिए सबसे बेहतर प्रिपरेशन मेथड है? ठीक बात, देखो बेटा AlCl3 वाला जब हम लोग यहां पर यूज करेंगे तो AlCl3 से ये कार्बोकैटायन बनेगा, ठीक है, AlCl3 से ये वाला हटेगा तो ये कार्बोकैटायन बनेगा, और रीअरेंजमेंट के थ्रू ये वाला भी कार्बोकैटायन बनेगा। तो यहां से एग्जैक्टली हमें क्यूमीन नहीं मिलेगी, यहां से हमें मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट मिलेगा, मतलब ये एग्जैक्टली क्यूमीन के लिए Best मेथड नहीं है। यहां देखें ये कार्बोकैटायन बना, बहुत बढ़िया क्यूमीन बनेगा, ये कार्बोकैटायन बना, बहुत बढ़िया क्यूमीन बना, H3PO4 के थ्रू यहां पर भी कार्बोकैटायन बना, मतलब second fourth and third are the best method for the preparation of cumene, because पहले वाले मेथड से हमें मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट मिलेगा, ना कि प्योरली क्यूमीन मिलेगी। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है which of the following statement is correct about the Friedel Craft reaction, कौन कौन सा हमारे पास जो फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन के लिए है वो करेक्ट स्टेटमेंट है? ठीक बात, फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन बड़ी इंपॉर्टेंट केमिकल रिएक्शन है, बहुत सारे टाइप के क्वेश्चंस हमारे पास हर समय आईआईटी एडवांस मेंस में आते रहते हैं। Which of the following statement, ठीक, पहला it is an electrophilic substitution reaction, बिल्कुल सही, ठीक, उसके बाद It is an electrophilic substitution reaction, good. उसके बाद the reaction intermediate is an electron deficient species. Reaction intermediate electron deficient species, क्या reaction intermediate electron deficient species है? जरा देखते हैं। यहां पर H लगाया, इलेक्ट्रोफाइल का अटैक किया, इलेक्ट्रोफाइल का अटैक करने के बाद ये हमारे पास बन गया क्या भाई, यहां पर H और यहां पर क्या भाई E और यहां पर positive charge. Electrophile reaction intermediate is an electron deficient species, reaction intermediate electron deficient species है। अगला अगला है the reaction involve in the alkylation and acylation, बिल्कुल सही, Lewis acid use in the catalyst. Done बेटा, आगे बढ़ते हैं। अगला हमारे पास क्वेश्चन नंबर 15 है। क्वेश्चन नंबर 15 में बोल रहा है कि which of the following reaction is correct for the major product. कौन सी रिएक्शन जो है वो मेजर प्रोडक्ट करेक्ट हमारे पास बता रही है, ठीक बात, मेजर प्रोडक्ट करेक्ट है, ठीक। पहला फिनॉल की reaction OMe electrophilic substitution reaction करा रहे हैं, ठीक है भाई, ऑर्थो पोजीशन पर, क्योंकि OH जो होगा वो ऑर्थो पोजीशन पर ज्यादा बढ़िया होगा, मतलब ये वाला हमारे पास क्योंकि पैरा तो ब्लॉक है इसका, तो इसका मतलब फर्स्ट वाला तो सही है। सेकंड वाले में OCl3 फिर से वही पैरा ब्लॉक है तो ऑर्थो पर अटैक होगा, ये भी सही है, ये भी सही, ये भी सही। थर्ड वाले में Br2 का रिएक्शन कराया है। Br2 का रिएक्शन जब कभी भी हम लोग कराते हैं तो वन, वन और थ्री, मतलब कि हमारे पास 2, 4 और 6 तीनों पर सब्स्टिट्यूशन टेक प्लेस करेगा, सही बात है, क्योंकि NH2 जो है वो ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप होता है। फोर्थ है हमारे पास Br2 की reaction CS2 0 degree centigrade पर, temperature condition 0 degree centigrade, poly substitution take place नहीं करेगा, मतलब आंसर 4 क्या है, गलत। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, first, second and third. Clear है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, अगला क्वेश्चन है कि which of the following synthesis could not be done without, uh, without involving, which of the following synthesis could not be done without involving blocking position on the ring. बगैर ब्लॉकिंग पोजीशन ऑफ रिंग के हम लोग नहीं कर सकते। भाई OS से हमें Br बनाना है, कोई दिक्कत नहीं है, पैरा पर आसानी से आ जाएगा, ठीक। OS से हमें 3 पर Br लगाना है, कोई दिक्कत नहीं, बड़ी आसानी से आ जाएगा। लेकिन अगर हमारे पास OS से प्योर हमें ऑर्थो प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करना है तो हमें पैरा को ब्लॉक करना पड़ेगा, पैरा को ब्लॉक करना पड़ेगा, क्योंकि OH जो है वो क्या है भाई, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग सब्स्टिट्यूएंट है, मतलब पैरा को कंफर्म ब्लॉक करना पड़ेगा। बगैर पैरा को ब्लॉक किए हुए ऑर्थो प्रोडक्ट का फॉर्मेशन पॉसिबल नहीं है, क्योंकि ऑर्थो प्रोडक्ट डोमिनेटिंग कंडीशन में हमें मिलता है। थर्ड वन में भी यही सेम केस है, हमें पैरा को ब्लॉक, हमें अगर पैरा, पैरा तो हमारा आसानी से बन जाएगा, ऑर्थो बनाने के लिए हमें ब्लॉक करना पड़ेगा। तो इसका आंसर हमारे पास क्या आ जाएगा बेटा, 6। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन हमारे पास दे रखा है, which of the following side chain reactions can be used to to reduce the reactivity of reduce the reactivity of reduce the reactivity of the activating group such as OH and this one. हमें क्या करें जिससे कि हम लोग उसकी रिएक्टिविटी को कम कर दें, ठीक। तो अगर हम लोग बेंजाइलेशन करा दें तब भी हमारा रिएक्टिविटी कम हो जाएगा, ठीक बात है, क्योंकि NH2 पर अटैक हो जाएगा और O पर भी अटैक हो जाएगा। एसाइलेशन करा दें तब भी रिएक्टिविटी डिक्रीज कर जाएगी, टोसाइलेशन करा दें तब भी रिएक्टिविटी डिक्रीज कर जाएगी, सल्फोनेशन से रिएक्टिविटी डिक्रीज नहीं होगी। हमारा आंसर क्या हो जाएगा भाई, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड। हमारा इंटीजर क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है, an alcohol 0.22 gram, this alcohol liberate 56 ml of CH4 at STP with the CH3MgBr, write the molecular weight of the alcohol। देखो बेटा, कोई भी अल्कोहल है उसको अगर हम लोग रिएक्ट करा रहे हैं किसके साथ, CH3MgBr के साथ, तो यहां से क्या बन रहा है, MgBr के साथ क्या रिलीज हो रहा है बेटा, CH4। अगर एक मोल अल्कोहल है तो CH4 के मोल भी क्या है, एक मोल। यहां से बोला है five sixty, sixty, fifty six M L release हो रहा है, तो यहां से अगर हम लोग देखें तो जितने मोल CH4 release हो रहा होगा उतने ही मोल क्या रहा होगा, अल्कोहल। तो यहां से आ जाएगा mole of alcohol, mole of ROH that is equal to 56 into ten power minus three upon twenty two point four, ये आ गया हमारे पास moles. This mole is equal to the moles of alcohol, mole of alcohol के बराबर है, और ये किसके बराबर होगा, वेट। वेट कितना दे रखा है, 0.22 अपॉन हमारे पास कितना है, अल्कोहल का मोलर मास हमें कैलकुलेट करना है। अगर हम लोग यहां से m की कैलकुलेशन करें तो m की कैलकुलेशन हमारे पास आ जाएगी 88 ग्राम, मतलब अल्कोहल का मास क्या रहा होगा बेटा, 88 ग्राम, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many carbonyl compound, how many carbonyl compound will give the secondary alcohol with molecular formula C five H twelve O after the reduction. कितने कार्बोनिल कंपाउंड से हमें सेकेंडरी अल्कोहल मिलेगा? सिंपल सी बात है, कोई भी अल्कोहल रिडक्शन के थ्रू सेकेंडरी या कोई भी कार्बोनिल कंपाउंड रिडक्शन के थ्रू सेकेंडरी अल्कोहल तभी दे सकता है जब वो कीटोन हो। मतलब हमें पॉसिबल नंबर ऑफ कीटोन्स को यहां पर सर्च करना है। तो पहला अगर हम लोग कीटोन बना लें तो ये आ जाएगा सी, फर्स्ट कीटोन आ जाएगा सी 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 सी, तीन सी लगा दिए, और ये आ गया C double bond O C. देखो भाई, तो ये हमारा पहला कीटोन बन गया। दूसरा कीटोन अगर देखें तो ये बीच में आ जाएगा सिमेट्रिकल कीटोन के फॉर्म में, ठीक है ना। दूसरा ketone C C C double bond O C and C, ठीक है। तीसरा कीटोन अगर बनाना चाहें तो कुछ इस तरह से बना सकते हैं, C C यहां से C double bond O C। तो तीन कीटोन पॉसिबल है जिनमें कार्बोनिल के रिडक्शन से क्या मिलेगा भाई, 2 डिग्री अल्कोहल। तो आंसर हमारा कितना आ जाएगा बेटा, 3। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many compound out of the following will give the secondary alcohol on treatment with Grignard reagent. Secondary alcohol कौन देगा, कौन कौन से कंपाउंड दे सकते हैं on treated with Grignard reagent? पता है, aldehyde can produce secondary alcohol, formaldehyde produce primary alcohol and ketones are always gives क्या भाई, tertiary alcohol on treatment with Grignard reagent. तो हमें सर्च ही क्या करना है, सर्च में हमें क्या देखना है भाई, कौन कौन सा है। तो ये तो कीटोन है, नहीं करेगा। यहां से अगर हम लोग रिडक्शन कराएं तो बी वाला हमारा क्या होगा भाई, कर देगा, वेरी गुड, ठीक है, बी हमारा करेगा, सेकेंडरी अल्कोहल देगा, ठीक है। फॉर्मल्डिहाइड नहीं दे पाएगा क्योंकि फॉर्मल्डिहाइड से प्राइमरी अल्कोहल मिलता है। ये हमारे पास कौन सा है भाई, ये हमारे पास है एसिटल्डिहाइड, एसिटल्डिहाइड भी देगा, सही बात है। उसके बाद है ये हमारे पास क्या है भाई, सॉरी वो प्रोपेनल्डिहाइड है और ये क्या है एसिटल्डिहाइड, ये भी देगा। ये कीटोन है, नहीं देगा। HOCl से फॉर्मल्डिहाइड बनेगा, नहीं देगा। और उसके बाद में अगर हम लोग देखते हैं फॉर्मल, ये हमारे पास आ गया कौन सा भाई, फॉर्माइल क्लोराइड। तो फॉर्माइल क्लोराइड का जरा देख लेते हैं, H C double bond O C L, ठीक है, ये भी दे देगा क्योंकि इधर से Cl हटेगा और ये कन्वर्ट हो जाएगा H C double bond O R में, जिससे ये भी प्रोड्यूस कर देगा। तो टोटल नंबर आप कितने मिल जाएंगे भाई हमारे पास <clears throat> 2 डिग्री अल्कोहल बनाने वाले, 1 2 3 और 1 4। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा भाई, 4। 4 हमारा क्या हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the molecular weight of the sweet smelling compound which react with the LiH give only ethanol. ऐसा कंपाउंड जो LiLH के थ्रू रिडक्शन के थ्रू केवल एथेनॉल दे और वो स्वीट स्मेलिंग, स्वीट स्मेलिंग का मतलब सीधे क्या बोल दिया भाई, एस्टर। क्या भाई, एस्टर। वो कौन सा एस्टर होगा जिससे केवल और केवल LiOH के रिडक्शन के थ्रू क्या मिलेगा, इथाइल अल्कोहल। तो जरा देखो भाई, ये हमने लिखा C H three C double bond O ester C O C two H five, ठीक है, ये रिड्यूस हुआ, यहां से मिला एथेनॉल, इसका रिडक्शन से बना C H three C double bond O H और इसके रिडक्शन से फिर से क्या मिल गया, C two H five O H. तो हमारा कंपाउंड क्या रहा होगा ये, इस कंपाउंड का अगर फॉर्मूला निकाले तो कार्बन 1 2 3 4, कार्बन हो गया कितना भाई 4, हाइड्रोजन 3 6 और ये 2 8, 6 H eight, oxygen कितना भाई 2, ऑक्सीजन कितना आ गया 2। इसका मॉलिक्यूलर वेट निकाल लोगे, इसका मॉलिक्यूलर वेट आ जाएगा कितना भाई 88। आपका आंसर आ जाएगा क्या भाई 88। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है find for the given reaction how many products are optically active. इस रिएक्शन के लिए कौन कौन से प्रोडक्ट ऑप्टिकली एक्टिव पॉसिबल है। ऑप्टिकल एक्टिव ब्रोमिनेशन देखना है भाई, ब्रोमिनेशन यहां कराओ, ठीक है भाई, ब्रोमिनेशन यहां कराओ, ब्रोमिनेशन कहां कराओगे, यहां कराओ, ब्रोमिनेशन यहां कराओ, ब्रोमिनेशन यहां कराओ। इसके थ्रू ऑप्टिकल एक्टिव प्रोडक्ट निकालोगे, कितने आ जाएंगे, चार, चार प्रोडक्ट आ जाएंगे ब्रोमिनेशन के थ्रू। ठीक है, आई थिंक इसको करने की आवश्यकता नहीं है, सभी लोग निकाल सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारे पास है सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या कह रहा है कि how many reaction will be proceed through the free radical addition mechanism. कौन कौन सी reaction free radical addition mechanism से पॉसिबल है भाई? देखो कौन सी भाई, ये हो गया कौन सा, ये वाला कौन सा हो गया भाई, ये हमारे पास हो गई एनबी, एचबीआर की रिएक्शन, एच म्यू सनलाइट की प्रेजेंस में फ्री रेडिकल होगी। ठीक है, और परऑक्साइड ये भी क्या होगी भाई, फ्री रेडिकल होगी। एच आई परऑक्साइड इफेक्ट नहीं देता, एनबीएस के साथ हम लोग फ्री रेडिकल मैकेनिज्म नहीं देखते, मतलब आंसर क्या आ जाएगा भाई, ये वाला और ये वाला, ऑप्शन क्या आ जाएगा भाई, दो। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या दे रखा है, given compound the major product is obtained. ठीक बात है, मेजर प्रोडक्ट हमें इसका ऑब्टेन करना है। ठीक है, एम और एन के फॉर्मेट पे हम लोगों को इस पे लिखना है। ठीक है, एन और एम के फॉर्मेट में आ जाओ। ये हमारा क्या है, ऑक्सीमर्क्यूरेशन, ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन, ये वाला पार्ट क्या आ गया भाई, ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन। ठीक है भाई, ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन से अगर हम लोग बात करें तो सीधा सीधा ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन से हमें प्रोडक्ट मिलेगा। ये कहां पर आ जाएगा OH, ऑब्वियस सी बात है ऊपर वाली साइड पर OH जाएगा, ये आ जाएगा C2H5, ये आ जाएगा OH और यहां पर H और यहां पर H। सिंपल सी बात है, यहां पर किसी भी तरह से कोई स्टीरियोमर पॉसिबल नहीं हो सकता, मतलब M की वैल्यू क्या होगी भाई, वन। और जरा इधर देखते हैं, ये हमारे पास बोरेशन डीबोरेशन वाला ऑक्सीडेशन है, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन, यहां पर एडिशन क्या होगा, एंटी मार्कोनिकॉफ इस जगह पर, यह आ जाएगा C2H5 और ये आ जाएगा क्या भाई OHH, ये भी क्या आ जाएगा H। दो प्रोडक्ट मिलेंगे, एक मिलेगा R और एक क्या मिलेगा S। R प्लस क्या मिलेगा भाई S, मतलब M की वैल्यू क्या आ गई, M की वैल्यू वन और इसकी वैल्यू क्या आ गई थ्री। ठीक है भाई, इसकी वैल्यू कितनी आ गई भाई थ्री। तो Mn के टर्म्स में वैल्यूएशन अगर पुट करोगे तो Mn टर्म्स के वैल्यूएशन कितनी आ जाएगी भाई, इसका सॉरी इससे आ गए दो और इसके आगे कितना भाई, इसके दो मिले ना R प्लस S और इससे वन, तो M की वैल्यू कितनी आ गई वन और N की वैल्यू कितनी आ गई टू, तो आंसर क्या आ जाएगा बेटा ट्वेल्व। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन हमारे पास गिवन है, question number eight, when the concentration of alkyl halide become triple and the concentration of OH negative, uh, OH negative ion reduce half। तो ये SN2 रिएक्शन है। SN2 रिएक्शन के लिए रेट क्या होती है, रेट बराबर होता है हमारे पास K concentration of alkyl halide into concentration of क्या भाई, OH निगेटिव। तो यहां पर लिखेंगे R2 by R1, ठीक है, R2 by R1, concentration 3 times कर दिया तो ये 3 बाई 1, ये क्या कर दिया, हाफ कर दिया तो ये क्या हो गया 1 अपॉन 2, ठीक है, R1 upon R2 x time बढ़ता है तो ये हो गया R2 by R1 बराबर क्या भाई 1.5, तो ये आ गया क्या भाई R2 बराबर 1.5 टाइम्स ऑफ रेट ऑफ R। तो आंसर हमारे पास कितना आ जाएगा, x की वैल्यू आ गई है, टाइम्स आ गया, कितना लिखना है 10x के फॉर्म में, तो कितना आ गया 15। आपका आंसर क्या आ जाएगा बेटा 15। क्वेश्चन अगला देखते हैं, next question, question number 9, the number of the possible product including the stereomer, number of the possible product including the stereomer हम लोगों को कैलकुलेट करने हैं, सही है। देखो बेटा ये OH हटेगा, ये OH हटेगा, इस OH के हटने पर ये कार्बोकैटायन बना। अगर हम लोग विदाउट रीअरेंजमेंट प्रोडक्ट बनाएं तो विदाउट रीअरेंजमेंट प्रोडक्ट ये बन गया O CH2 C, यहां पर आ जाएगा Br H CH3, तो ये तो एक हो गया कायरल मिल गया L प्लस L, ठीक है ना, यहां से मिल जाएगा R प्लस S, मतलब यहां से कितने मिल गए दो। अगर हम लोग हाइड्राइड शिफ्ट कर दें तो ये हमारे पास प्रोडक्ट मिल जाएगा क्योंकि स्टेबल कार्बोकैटायन बनेगा, ये CH, यहां पर CH2 CH3 और यहां पर आ जाएगा Br, यहां भी कायरल सेंटर आ जाएगा, दो प्रोडक्ट यहां से मिलेंगे तो टोटल नंबर ऑफ प्रोडक्ट कितने मिल जाएंगे चार। आपका आंसर क्या होगा बेटा 4। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है कि which of the following nucleophile will be displaced which of the following halogen most readily, सबसे आसानी से किस हैलोजन को हटा देगा कौन भाई, न्यूक्लियोफाइल किस हाइड्रोजन को सबसे आसानी से हटा देगा। रिएक्शन क्या है ARSN, रिएक्शन क्या है भाई AR, रिएक्शन क्या है ARSN, वो उसको हटाएगा बड़ी आसानी से जिस पर, जिसका, जिस क्लोरीन पर माइनस आई माइनस आर क्या होगा सबसे ज्यादा। तो दिया देखो ना सेकंड वाले पर ये क्या है धुआंधार माइनस आई माइनस आर आ रहा है, मतलब इस Cl को आसानी से क्या किया जा सकता है रिप्लेस। तो पोजीशन कौन सी आ जाएगी सेकंड, आपका आंसर क्या आएगा 2। क्लियर है बेटा, थैंक यू।